नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज के इस सेशन में मैं अजीत सिंह आप सभी भविष्य के अधिकारियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। आज हम लोग बीपीएससी जो 69 मेंस का अभी क्वेश्चन अभी एग्जाम हुआ है, उस एग्जाम में भूगोल से संबंधित जो प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों का एक विश्लेषण करेंगे। हम देखेंगे कि जो प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों का लेवल कैसा था, वो हार्ड लेवल था, इजी लेवल था, मीडियम लेवल था या कैसा था। साथ ही साथ हम आज कोशिश करेंगे कि जो प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों का एक डिस्कशन किया जाए, एक चर्चा किया जाए कि उन प्रश्नों को कैसे लिखा जा सकता है। ठीक है, तो इन्हीं अब हम एक बार देख लेते हैं कि जो प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों का नेचर कैसा है, उन प्रश्नों का नेचर कैसा है, कैसे वो प्रश्न पूछे गए हैं। तो पहले एक बार हम प्रश्न देख लेते हैं, एक बार पहले हम प्रश्न देख लेते हैं। देखिए, bpsc 69 मेंस के पेपर का अगर हम डिस्कशन करें तो एक बात समझ में आती है कि जीएस का जो पेपर टू है, इस जीएस के पेपर टू में समझिए, जीएस के पेपर टू में section two, section two, section two में geography से संबंधित प्रश्न आपके पूछे गए हैं। अगर हम सेक्शन टू के अभी मैं आपको प्रश्न भी दिखाऊंगा। सेक्शन टू की अगर हम बातें करें तो सेक्शन टू में समझिए, सेक्शन टू में क्वेश्चन नंबर चार को अगर आप देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार का ए, चार का बी, चार का सी, चार का डी और चार का ई, ये पांच प्रश्न हैं। इसमें से ए, बी और सी जो हैं वो आठ नंबर के प्रश्न हैं और डी और ई जो हैं आपके वो सात नंबर के प्रश्न हैं। उसके बाद आप देखेंगे तो लॉन्ग जो प्रश्न है वो क्वेश्चन नंबर पांच, क्वेश्चन नंबर पांच का ए ये थर्टी एट मार्क्स का है और क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर छह का जो बी है ये भी आपका थर्टी एट मार्क्स का है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसके बाद सेक्शन सी में जब देखेंगे, यानी कि थर्ड सेक्शन जब आप देखेंगे तो उसमें आपका एक प्रश्न पूछा गया है पर्यावरण का, एनवायरमेंट का एक क्वेश्चन पूछा गया है, एनवायरमेंट का एक प्रश्न है, एनवायरमेंट का प्रश्न पूछा गया है और एनवायरमेंट का जो क्वेश्चन पूछा गया है वो आठ ए है, आठ ए है। हम करेंगे चर्चा। तो पिछले सालों की तुलना में अगर हम देखेंगे, पिछले सालों की तुलना में अगर हम देखेंगे तो पिछले सालों की तुलना में geography का इंपॉर्टेंस बढ़ा है। पहले geography से रिलेटेड जो क्वेश्चन थे वह क्वेश्चन बहत्तर पचहत्तर नंबर के पूछे जाते थे। आज जो क्वेश्चन है <clears throat> आज जो क्वेश्चन है, आज 69 में जो क्वेश्चन है वो ज्यादा पूछे गए। जैसे यहां से आप देखें तो 24 प्लस 14, ये आपका 38 मार्क्स यहां से हो गया, ये 38 मार्क्स है, ठीक है। उसके बाद 38 मार्क्स यहां से, 38 मार्क्स यहां से। तो अगर आप 3 से इसमें मल्टीप्लाई कर दें तो ये 114 मार्क्स के प्रश्न हो, ये आपका एक सौ, 114 मार्क्स से समझो आपके प्रश्न हो गए, 114 नंबर के प्रश्न पूछे गए। ठीक है, इसके अलावा अगर हम इस सेक्शन को भी जोड़ दें जो कि एनवायरमेंट का है, 8 के सेक्शन को जोड़ दें आपका जो कि आपका एनवायरमेंट का है, तो ये जो क्वेश्चन है 36 मार्क्स का है, ये 36 मार्क्स का है। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं कि Geography का जो इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंस है, वो डे बाय डे बढ़ता जा रहा है। आपको देख के समझ में आ रहा होगा इसका जो इंपॉर्टेंस है, ये इंपॉर्टेंस आपका डे बाय डे क्या होता जा रहा है, डे बाय डे आपका इंपॉर्टेंस इसका बढ़ता जा रहा है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, पहले आप लोगों को क्वेश्चन दिखाएंगे, एक बार क्वेश्चन पहले हम आपको दिखा देते हैं, उसके बाद आपको समझाते हैं कि क्वेश्चन को कैसे लिखा जाए। ठीक है, क्लियर है इतना? चलिए अब थोड़ा सा हम देख लेते हैं। तो देख लीजिए एक सौ चौदह, 114 वहां से कर दीजिए, प्लस एनवायरमेंट इकोलॉजी वाले 36 मार्क्स जोड़ दीजिए। आप समझ सकते हैं कि Geography का इंपॉर्टेंस कितना ज्यादा बढ़ गया है। 69 प्रारंभिक परीक्षा की भी बातें अगर करें तो उस प्रारंभिक परीक्षा में भी क्वेश्चन ज्यादा पूछे गए। ठीक है, मेंस में भी क्वेश्चन ज्यादा पूछे गए हैं, तो आप एड ऑन कर सकते हो, आप जोड़ करके देख सकते हैं। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, अब थोड़ा सा प्रश्नों को एक बार देख लेते हैं, थोड़ा सा हम लोग प्रश्नों को एक बार देख लेते हैं। आप एक बार बताइए, ये जो क्वेश्चन से क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं, ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन क्या कहते हैं आप लोगों को दिख रहे हैं। ठीक है, देखिए मैं पढ़ देता हूं, फिर बाद में हम डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन है आपका, analyse the mechanism and characteristics of Indian monsoon system. ठीक है, भारतीय मानसून तंत्र की क्रियाविधि एवं विशेषताओं का विश्लेषण कीजिए। ये 8 नंबर का क्वेश्चन, बिल्कुल सा-, आसान सा प्रश्न है, सिंपल सा प्रश्न है। इस प्रश्न को बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हम नहीं बोल सकते। ठीक है, उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है आपका कि मैं पढ़ता जाता हूं, आप सुनिए, मैं पढ़ता जाता हूं, आप सुनते रहिए आपका। ठीक है, भारत में ऊर्जा के स्रोत क्या है? What are the source of energy in India? क्या ये घरेलू मांग की पूर्ति के लिए पर्याप्त है? और they sufficient to meet the domestic need?
भारत के लिए संभावित वैकल्पिक ऊर्जा के स्रोत क्या हैं? What are the possible alternative source of energy for India? Present a critical review. आप इसका समीक्षात्मक विवरण प्रस्तुत कीजिए, आप इसकी समीक्षा कीजिए, आप इसका समीक्षात्मक विवरण प्रस्तुत कीजिए। यह भी क्वेश्चन आपका आठ नंबर का है। इस क्वेश्चन को बहुत इजी नहीं कहा जा सकता है, इस क्वेश्चन को बहुत ज्यादा कठिन भी नहीं कहा जा सकता है। ये जो क्वेश्चन है ये आपका मॉडरेट लेवल का है, मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है आपका। तीसरा क्वेश्चन है कि भारत में पर्यटन उद्योग की स्थिति की विवेचना कीजिए तथा देश में इसके भविष्य का विश्लेषण कीजिए। Discuss the state of tourism industry in India and analyse its future in the country. आपको समझ में आ रहा होगा कि अभी ये बहुत ज्यादा न्यूज में है, ठीक है। आपको पता है कि ये बहुत ज्यादा न्यूज में है। अभी आपने देखा होगा कि मोदी जी लक्षद्वीप में गए हुए हैं और लक्षद्वीप में आपका फोटोशूट कराओ, फोटोशूट करवा रहे हैं मोदी जी। देखा होगा आप लोगों ने, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा आप लोगों ने? इतना जवाब दीजिए, आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो ये भी क्वेश्चन आपका इजी है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बिहार स्पेशल है। समझिए, ये जो क्वेश्चन है बच्चे, ये क्वेश्चन आपका बिहार स्पेशल है। ये क्वेश्चन बिहार स्पेशल, इसमें पूछा गया कि बिहार में अनुसूचित जाति, जनजाति, जनसंख्या के वितरण का वर्णन कीजिए तथा इनकी सामाजिक आर्थिक दशाओं के स्तरों पर टिप्पणी कीजिए। Describe the distribution of schedule caste and schedule tribes population in Bihar and comment on their level of socio economical condition. इस सात नंबर का क्वेश्चन है, इस सात नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। ये आसान क्वेश्चन है आपका। चूंकि बिहार में जो जातिगत जनगणना हुई थी, आप लोगों ने पढ़ा होगा कि बिहार में जो जातिगत जनगणना हुई थी, उस जातिगत जनगणना से रिलेटेड आपका क्वेश्चन है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि भारत को प्रमुख भौतिक विभागों में विभाजित कीजिए तथा उस प्रदेश का वर्णन कीजिए जिसमें बिहार राज्य की भूमि सम्मिलित हो। Divide India into major physiographic division and describe the region in which the land of Bihar state is included. आसान सा क्वेश्चन है, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को मैं इजी वाले कैटेगरी में रखूंगा, डिफिकल्ट वाले कैटेगरी में नहीं रखूंगा। इसके आगे अगर हम बढ़ेंगे तो ये पांच क्वेश्चन देखिए आपका, ये पांच क्वेश्चन, इसमें तीन क्वेश्चन आठ नंबर के हैं और दो क्वेश्चन आपके सेवन मार्क्स के हैं। इसके आगे अगर हम बढ़े, अब लॉन्ग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। लॉन्ग क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पांच का ए, ये लॉन्ग क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पांच का है, ये लॉन्ग क्वेश्चन है। कह रहा है कि बिहार की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारकों की व्याख्या कीजिए। राज्य में कृषि जलवायु क्षेत्र को किस प्रकार से कितने भागों में विभाजित किया गया है, यहाँ साल में कितने मौसम पाए जाते हैं, इन मौसमों के कृषि पर प्रभाव की विवेचना कीजिए। आप देख सकते हैं कि कितने क्वेश्चन को एक साथ जोड़ा गया है।
आप देख सकते हैं कि कितने क्वेश्चन को एक साथ जोड़ा गया है। देखिए, explain the factor affecting the climate of Bihar, in what way and in how many part the agroclimatic zone has been divided in the state, how many season are found here in a year, discuss the effect of these season on the agriculture. ये 38 मार्क्स का क्वेश्चन है। ये भी आपका स्पेशली बिहार स्पेशल है, यह भी क्वेश्चन आपका बिहार स्पेशल है, ठीक है। तो बिहार स्पेशल में आपको पढ़ाया जाए, पढ़ाया गया होगा। इसके बाद अगर हम देखें पांच का भी देखिए, कह रहा है कि how are cities classified by the direct directorate of population in India, throw light on the total population and their rate of growth as per 2011 census of various classified cities. Discuss the population of Bihar as per 2011 census and also throw light on the trend of working population in the state. Bharat में जनसंख्या निदेशालय द्वारा शहरों का वर्गीकरण किस प्रकार किया गया है? विभिन्न प्रकार से वर्गीकृत शहरों की 2011 की जनगणना के अनुसार कुल आबादी एवं उनकी वृद्धि दर पर प्रकाश डालिए। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या की विवेचना कीजिए। राज्य में कार्यशील जनसंख्या की प्रवृत्ति पर प्रकाश डालिए। ये भी आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा क्वेश्चन है। ये भी आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा ये क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। लॉन्ग क्वेश्चन है, 48 मार्क्स का है। कई सारे क्वेश्चंस को आपस में जोड़ा गया है, याद रखिएगा, कई सारे क्वेश्चंस को आपस में क्या किया गया है, जोड़ा गया है और आपस में जोड़ करके एक क्वेश्चन बनाया गया। तो आप देख सकते हो। इसके अलावा और भी क्वेश्चन की हम डिस्कशन करें। देखिए क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स का भी, क्वेश्चन नंबर सिक्स का भी कह रहा है कि भारत की मानसून प्रणाली, इसके स्वभाव, प्रकार, जलवायु परिवर्तन, वितरण, समानार्थी शब्द, पूर्वी और पश्चिमी जेट स्ट्रीम तथा व्यवहारिकता का वर्णन कीजिए। Describe the monsoon system of India, its nature, types, climate change, distribution, synonyms, east and west jet stream and feasibility. देख सकते हैं कि एक क्वेश्चन को इसने कितने पार्ट में तोड़ दिया। आप देखिए एक क्वेश्चन को इसने कितने पार्ट में तोड़ा हुआ। हम सब सारे क्वेश्चन की चर्चा करेंगे, अभी बस हम डिस्कस कर रहे हैं, बस क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। सारे बच्चे ध्यान दीजिए, अभी केवल हम क्वेश्चन डिस्कस करने वाले कर रहे हैं और कुछ नहीं डिस्कस कर रहे हैं। अभी इसका डिस्कशन मैं करूंगा कि इसका आंसर कैसे लिखा जाएगा। जस्ट अभी देखो क्वेश्चन भूगोल से कितने प्रश्न पूछे गए हैं और किस प्रकार से पूछे गए।
उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन क्या है आपका, कह रहा है कि तकनीकी का दुरुपयोग एवं इसका गलत प्रयोग पर्यावरण के पर्यावरण को प्रदूषण की तरफ ले जाता है एवं जलवायु परिवर्तन का कारण बनता है। उचित उदाहरण की सहायता से विवेचना कीजिए कि किस प्रकार भारत के पर्यावरण के लिए तकनीकी का दुरुपयोग एक अभिशाप बन गया है। ठीक है, misuse of technology and its wrong application lead to the pollute the environment and cause climate changes. Discuss with the suitable examples how misuse of technology has become a curse to the environment of India. इतने सारे प्रश्न भूगोल से पूछे गए हैं, समझिए, इतने सारे प्रश्न आपके भूगोल से पूछे गए, याद रहेगा। ठीक है, तो अब सर ये सारे प्रश्न हैं। अब हम क्या करेंगे, एक एक प्रश्नों को देख करके हम डिस्कस करेंगे, एक एक प्रश्न उठाएंगे और एक एक प्रश्नों को हम डिस्कस करते चले जाएंगे। पहले मुझे इतना बताइए, सारे प्रश्न देख के क्या समझ में आ गया? कुछ प्रश्न बिहार स्पेशल है, दो प्रश्न इसमें आप देखेंगे तो दो प्रश्न पूरी तरह से बिहार स्पेशल आ रही बात समझ में। उसके बाद बाकी जो प्रश्न है वो प्रश्न आपके भारत के भूगोल से संबंधित है। देखिए वो सारे भारत के भूगोल से क्या है बच्चे आपका संबंधित है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें से एक एक प्रश्न उठाएंगे, याद रखिएगा, एक एक प्रश्न उठाएंगे और एक एक प्रश्न उठा करके उसका डिस्कशन करते हम चले जाएंगे। तो सबसे पहले हम पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं। चलिए सबसे पहले हम पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं। पहला प्रश्न क्या कहता है, देखिए पहला प्रश्न कह रहा है, पहले प्रश्न को देखिए, कह रहा है कि भारतीय मानसून तंत्र की क्रियाविधि एवं विशेषताओं का विश्लेषण कीजिए। Analyse the mechanism and characteristics of Indian monsoon. ये जो क्वेश्चन है ये एट मार्क्स का है, ये एट मार्क्स का क्वेश्चन है। ठीक है, तो क्वेश्चन को देख के आपको समझ में आ रहा होगा। इस क्वेश्चन को आप क्या कीजिए, आपका दो पार्ट में तोड़ दीजिए। इस क्वेश्चन को आप लोग क्या कीजिए, दो पार्ट में तोड़ दीजिए। पहला पार्ट देखिए ये हो जाएगा भारतीय मानसून तंत्र की क्रियाविधि, ये क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट हो जाएगा, फर्स्ट पार्ट है। और यहां से आपका ये क्वेश्चन का दूसरा पार्ट हो जाएगा, ये क्वेश्चन का सेकंड पार्ट हो जाएगा, सेकंड पार्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन का पार्ट वन और क्वेश्चन का पार्ट टू, दो पार्ट हो गए क्वेश्चन के। अब क्वेश्चन के दो पार्ट की अगर हम बातें करें, समझिएगा, क्वेश्चन के अगर हम दो पार्ट की बातें करें, अब आपको समझ में आ गया कि आठ नंबर के हैं, एट मार्क्स का है, तो फोर मार्क्स और फोर मार्क्स में क्वेश्चन डिवाइड हो जाएगा।
डिवाइड हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, इसमें आपका क्वेश्चन को जब लिखा जाए तो थोड़ा सा एक इंट्रोडक्शन, ज्यादा बहुत बड़ा नहीं, छोटा सा एक इंट्रोडक्शन लिख दीजिए आपका, इंट्रोडक्शन लिख दीजिए। इंट्रोडक्शन में क्या लिखेंगे, इंट्रोडक्शन में आप लिख दीजिएगा भारतीय मानसून के बारे में, इंडियन मानसून के बारे में, भारतीय मानसून के बारे में यहाँ पे लिख सकते हैं। आप लिख सकते हैं कि भारत की जलवायु, आप लिख सकते हैं कि भारत की जलवायु, जलवायु मानसूनी जलवायु का उदाहरण, मानसूनी जलवायु का उदाहरण है। समझिए, इतना लिख सकते हैं, मानसूनी जलवायु का उदाहरण। ठीक है, क्योंकि, क्योंकि भारतीय जलवायु पर, भारतीय जलवायु पर, जलवायु पर मानसूनी पवनों का व्यापक प्रभाव, मानसूनी पवनों का व्यापक प्रभाव, व्यापक प्रभाव, प्रभाव है। मानसूनी पवने, मानसूनी पवने सामान्यतः, सामान्यतः मौसमी पवनों का उदाहरण है, मौसमी पवनों का उदाहरण है। समझिएगा, सामान्यतः मौसमी पवनों का उदाहरण है जो मौसम में परिवर्तन के साथ, मौसम में परिवर्तन के साथ, परिवर्तन के साथ अपने दिशा में परिवर्तन करती है। समझिए, अपने दिशा में परिवर्तन करती है। याद रखिएगा, अपने दिशा में परिवर्तन करती है। सिंपल से एक इंट्रोडक्शन आप लिख देंगे, याद रखिएगा। सिंपल से आप क्या करेंगे यहाँ पे, सिंपल से आप लोग क्या करेंगे यहाँ पे एक इंट्रोडक्शन लिख देंगे, इंट्रो यहाँ पे लिख देंगे, बहुत बड़ा नहीं लिखना है, छोटा सा इंट्रोडक्शन आपको लिखना है। ठीक है, अब इतना इंट्रोडक्शन लिखने के बाद अब हम आएंगे सीधे, अब हम सीधे आएंगे अपने क्वेश्चन के डिमांड पर। क्वेश्चन का डिमांड क्या कहता है कि आप बताओ कि मानसून की क्रियाविधि क्या है, मैकेनिज्म ऑफ इंडियन मानसून, आपको ये बताना पड़ेगा। तो अगर हम चर्चा करें यहाँ पे, अगर हम चर्चा करें यहाँ पे, ठीक है, कि मानसून की क्रियाविधि, मैकेनिज्म, मैकेनिज्म या मानसून की क्रियाविधि, क्रियाविधि का सामान्य सा मतलब है यहाँ पे उत्पत्ति से है, समझो। क्रियाविधि का, क्रियाविधि का सामान्य सा अर्थ यहाँ पे क्या है, उत्पत्ति से है आपका। तो अगर हम मैकेनिज्म की बातें करें तो इसकी उत्पत्ति में हम दो थ्योरी की बातें करेंगे, बहुत ज्यादा नहीं, हम दो थ्योरी की बातें कर देंगे। पहला हम डिस्कस कर देंगे आपका क्लासिकल थ्योरी, क्लासिकल थ्योरी या चीर सम्मत विचार, चीर सम्मत विचार या क्लासिकल थ्योरी। इसे कहा जाता है थर्मल कॉन्सेप्ट या तापी सिद्धांत, इसे थर्मल कॉन्सेप्ट कहा जाता है या तापी सिद्धांत कहा जाता है, ठीक है। और दूसरा थ्योरी है आपका मॉडर्न थ्योरी, याद रखिए दूसरा थ्योरी है आपका मॉडर्न थ्योरी या आधुनिक विचार, मॉडर्न थ्योरी या आधुनिक सिद्धांत। इस मॉडर्न थ्योरी में हम डिस्कस कर लेंगे एयर मास थ्योरी या वायु राशि सिद्धांत, वायु राशि सिद्धांत, वायु राशि सिद्धांत, हम इसकी चर्चा कर देंगे। हम क्या करेंगे, इसका डिस्कशन कर देंगे, इसकी चर्चा कर देंगे, हमारी प्रॉब्लम, हम क्या करें, आंसर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। देखिए अगर मान लीजिए हम क्लासिकल थ्योरी की बातें करना स्टार्ट करें, क्लासिकल थ्योरी की बातें करें या चीर सम्मत सिद्धांत की बातें करें, थर्मल कॉन्सेप्ट की बातें करें, तो ये विचार हैली नामक विद्वान के द्वारा दिया गया। एक विद्वान थे, उन विद्वान का नाम था आपका हैली। हैली नामक विद्वान ने क्या किया था, थ्योरी दिया था। हैली का अपना मानना था, हैली का मानना था इसमें आपका समझिए जल तथा जल तथा स्थल के स्थल के ऊष्मीकरण, जल तथा स्थल के ऊष्मीकरण में अंतर के कारण, में अंतर के कारण के कारण मानसून के उत्पत्ति की व्याख्या की गई। मानसून की उत्पत्ति, origin of Indian monsoon, English में बोल देता हूं, ओरिजिन ऑफ इंडियन मानसून समझो due to different heating process of land and water, due to different heating process of land and water, ये डिफरेंट हीटिंग प्रोसेस के कारण होता है। अब क्या करेंगे, आप यहां पे एक फिगर बना देंगे, आप यहां पे एक फिगर बना देंगे।
फिगर में यहाँ पे आप दिखा देंगे ये इंडियन ओशन है, इंडियन ओशन है और ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, भारतीय उपमहाद्वीप है, इंडियन सब कॉन्टिनेंट या भारतीय उपमहाद्वीप। और यहाँ पे दिखा देंगे समर सीजन, ग्रीष्म ऋतु, ग्रीष्म ऋतु समर सीजन दिखा देंगे। ग्रीष्म ऋतु में जो लैंड होता है, समझिए ग्रीष्म ऋतु में जो लैंड होता है वो तेजी से गर्म होता है और वाटर जो होता है आपका वो धीरे धीरे गर्म होता है। तो ग्रीष्म ऋतु में ये जो लैंड है, इस लैंड पे टेम्परेचर आपका ज्यादा होता है और प्रेशर आपका लो होता है। ठीक है, इसके विपरीत ये जो वाटर है, जो इंडियन ओशन है आपका, इंडियन ओशन पे आपका टेम्परेचर ग्रीष्म ऋतु में कंपैरेटिवली कम होगा और प्रेशर ज्यादा होगा। इस प्रकार हमें दिखता है, इस प्रकार यहाँ पे दिख रहा है कि ग्रीष्म ऋतु में, समर सीजन में हिंद महासागर से भारतीय उपमहाद्वीप की तरफ, हिंद महासागर से भारतीय उपमहाद्वीप की तरफ क्या है, दाब में प्रवणता विकसित हुई, दाब में प्रवणता विकसित हुई है, प्रेशर ग्रेडियंट विकसित हुआ है। और इस प्रेशर ग्रेडियंट से, इस प्रेशर ग्रेडियंट से जो पवने हैं वो हिंद महासागर से भारतीय उपमहाद्वीप की तरफ प्रवाहित होना शुरू कर, हिंद महासागर से भारतीय उपमहाद्वीप की तरफ प्रवाहित होती है, प्रवाहित होती है और इस प्रकार मानसूनी पवनों का जन्म होता है। इस प्रकार आपका मानसूनी पवनों का क्या होता है, जन्म होता है। ये जो मानसूनी पवने हैं, समझिए ये जो मानसूनी पवने हैं जो कि गर्मी में पैदा होती हैं, तो इसीलिए इसे कहा जाता है समर मानसून, इसलिए इसे कहा जाता है समर मानसून कहा जाता है या ग्रीष्मकालीन मानसून कहा जाता है, ग्रीष्मकालीन मानसून, समर मानसून, या इसी को साउथ वेस्ट मानसून या दक्षिणी पश्चिमी मानसून कहते हैं। इसी को आपका दक्षिणी पश्चिमी आपका मानसून के नाम से जाना जाता है। ठीक है, विंटर सीजन जब होगा तो विंटर सीजन में जस्ट इसका रिवर्स हो जाता है, याद रखना। विंटर सीजन होगा तो विंटर सीजन में इसका जस्ट उल्टा हो जाता है। जी डायग्राम भी बनाना पड़ेगा, डायग्राम आप बना देंगे तो नंबर आपको ज्यादा मिल जाएगा। तो विंटर सीजन में जस्ट इसका अपोजिट हो जाएगा। विंटर सीजन में जो भारतीय उपमहाद्वीप है वो ठंडा हो जाएगा तो तापमान कम और प्रेशर ज्यादा। हिंद महासागर पे तापमान ज्यादा तो प्रेशर कम हो जाएगा, और जो विंड है, जो पवने हैं, ठीक है, जो पवने हैं वो पवने भारतीय उपमहाद्वीप से हिंद महासागर की तरफ चलने लगेगी और उसे शीतकालीन मानसून के नाम से जाना जाता है। याद रखिएगा, उसे शीतकालीन मानसून के नाम से जाना जाता है, उसे हम विंटर मानसून कहते हैं, शीतकालीन मानसून। इतना लिख करके आपका क्वेश्चन का पहला पार्ट पूरा कर देंगे। ठीक है, ये आपका पहला पार्ट लिख करके पूरा कर देंगे आपका।
ठीक है, यहां से हम आगे बढ़ेंगे, यहां से हम आगे बढ़ेंगे। इसके बाद देखो हम डिस्कस करेंगे मॉडर्न थ्योरी। हम डिस्कशन करेंगे आपका कि मॉडर्न थ्योरी क्या है। याद रखिए, मॉडर्न थ्योरी या आधुनिक विचार, मॉडर्न थ्योरी या आधुनिक विचार, आधुनिक विचार। आधुनिक विचार में हम वायु राशि थ्योरी की बातें करते हैं, वायु राशि थ्योरी की बातें करते हैं, वायु राशि सिद्धांत की बातें करते हैं। अब देखो वायु राशि सिद्धांत के वास्तव में यहाँ पे चर्चा किया जाता है वायुदाब पेटियों का स्थानांतरण। याद रखेंगे, वायुदाब पेटियों का स्थानांतरण, वायुदाब पेटियों का स्थानांतरण, स्थानांतरण, shifting of pressure belt, shifting of pressure belt, pressure belt, इसकी हम बातें करेंगे। तो शिफ्टिंग ऑफ प्रेशर बेल्ट में आपको बताया गया होगा, आपको समझाया गया होगा कि जो विंटर सीजन आता है, समझो सूर्य का जब उत्तरायण और दक्षिणायन होता है, याद रखिएगा, सूर्य का जब उत्तरायण होता है, सूर्य का जब दक्षिणायन होता है, तो सूर्य के उत्तरायण और दक्षिणायन के कारण जो वायुदाब पेटियां हैं उन वायुदाब पेटियों का स्थानांतरण होता है। ठीक है, तो जब सूर्य का उत्तरायण होता है, सूर्य का उत्तरायण, उत्तरायण का मतलब उत्तरी गोलार्ध में गर्मी का मौसम है, तो वायुदाब पेटियां, समझिए, वायुदाब पेटी उत्तर की तरफ, वायुदाब पेटी उत्तर की तरफ आपका खिसकती है, शिफ्ट होती है। और जब सूर्य का दक्षिणायन होता है, जब सूर्य का दक्षिणायन होता है, when sun enter in southern hemisphere, दक्षिणायन होता है, तो होता क्या है कि वायुदाब पेटी, वायुदाब पेटी पेटी दक्षिण की तरफ खिसकती है। याद रखेंगे, साउदर्न हेमिस्फीयर में या साउथ की तरफ, दक्षिण की तरफ आपका खिसकती है। इतना आप लोग याद रखिएगा। तो उत्तरायण और दक्षिणायन का कॉन्सेप्ट यहाँ पे बैठा हुआ। इस उत्तरी आपका उत्तरायण होगा तो वायुदाब पेटी नॉर्थ में चली जाएगी, दक्षिणायन होगा तो वायुदाब पेटी कहाँ चली आएगी, साउथ में चली आएगी। तो सपोज कीजिए, मान लीजिए आपका उत्तरायण हुआ है, सपोज कीजिए यहां पे उत्तरायण हुआ है। उत्तरायण का मतलब हुआ आपका ग्रीष्म ऋतु, याद रखिए उत्तरायण का मतलब होता है ग्रीष्म ऋतु। ठीक है, तो होता क्या है, तो जब ग्रीष्म ऋतु आता है यानी कि उत्तरायण जब होता है आपका, <clears throat> ठीक है, उत्तरायण जब होता है तो उत्तरायण के कारण वायुदाब जो पेटियां हैं, ये वायुदाब पेटियां नॉर्थ की तरफ खिसकती है। इससे क्या होगा, सुनिए, वायुदाब पेटी उत्तर की तरफ, नॉर्थ की तरफ खिसकती है। इसके कारण क्या होगा, जो इक्विटोरियल लो प्रेशर बेल्ट है, इक्विटोरियल लो प्रेशर बेल्ट, जो इक्विटोरियल लो प्रेशर बेल्ट है, विषुवतीय निम्न वायुदाब पेटी, विषुवतीय निम्न वायुदाब पेटी, समझिए विषुवतीय निम्न वायुदाब पेटी, ये भी क्या होती है, नॉर्थ की तरफ, उत्तर की तरफ प्रवेश करती है, नॉर्थ की तरफ या उत्तर की तरफ खिसकती है। समझिए, जब ये उत्तर की तरफ खिसकती है तो ये प्रवेश करती है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, ये उत्तरी गोलार्ध में प्रवेश करती है, समझिए नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में उत्तरी गोलार्ध में प्रवेश करती, दस पंद्रह डिग्री तक आपका बीस डिग्री तक ये प्रवेश करती है। जब ये उत्तरी गोलार्ध में प्रवेश करती, पंद्रह से बीस डिग्री तक जब ये प्रवेश करती है, तो सिंपल सी बात है आपका, इसके कारण क्या होता है, जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, समझिए जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, भारतीय जो उपमहाद्वीप है, भारतीय उपमहाद्वीप, जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, ये भारतीय उपमहाद्वीप के ऊपर क्या होता है आपका निम्न वायु दाब, विषुवत रेखीय निम्न वायु दाब आ जाता है, यहां पे निम्न वायु दाब का विकास, याद रखिए लो प्रेशर विकसित हो जाता है, निम्न वायु दाब का विकास हो जाता है। तो जब भारत के ऊपर निम्न वायु दाब का विकास हो जाएगा, लो प्रेशर का विकास हो जाएगा, तो बड़ी सिंपल सी बात है आपका, इसके कारण होता क्या है कि हिंद महासागर से, समझिए हिंद महासागर से पवने, हिंद महासागर से पवने भारत की तरफ चलने लगती है, या दक्षिण में चलने वाली, ध्यान सुनना, दक्षिण में चलने वाली जो दक्षिणी सन्मार्गी पवने थी, समझना, दक्षिण में चलने वाली जो दक्षिणी सन्मार्गी पवने थी वो उत्तरी गोलार्ध में प्रवेश करती है। कहां प्रवेश करती है? वो उत्तरी गोलार्ध में प्रवेश करती हैं। और जब वो उत्तरी गोलार्ध में प्रवेश करती हैं तो कोरियोलिस बल उनकी दिशा को चेंज कर देता है। कोरियोलिस बल उनकी दिशा को क्या कर देता है? चेंज कर देता है। और जब वो चेंज कर देता है तो वो भारत की तरफ मुड़ जाती है और भारत में प्रवेश करती है। ऐसे ही पवनों को मानसूनी पवनें कहते हैं। ऐसे ही पवनों को क्या कहा जाता है? मानसूनी पवनें कहा जाता है। और भारत में मानसून की उत्पत्ति होती है। तो मैं आपको चार्ट में बना के समझा रहा हूं, मैं आपको चार्ट में बना के समझा रहा हूं, आप इसको पैराग्राफ में लिखिएगा। मैं चार्ट में बना के समझा रहा हूं, आप इसको क्या कीजिएगा, पैराग्राफ में जाके लिख दीजिएगा। तो इस प्रकार से आधुनिक थ्योरी हमारी कंप्लीट हो जाएगी।
क्या हो जाएगी? आधुनिक थ्योरी हमारी क्या हो जाएगी? कंप्लीट हो जाएगी। तो क्वेश्चन का पहला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। याद रखना, इससे हमारा क्वेश्चन का जो पहला पार्ट है, क्वेश्चन का पहला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। अब उसके बाद हम क्वेश्चन के सेकेंड पार्ट में चलेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे? क्वेश्चन के सेकेंड पार्ट में चलेंगे। क्वेश्चन का सेकेंड पार्ट क्या है समझो, क्वेश्चन का सेकेंड पार्ट क्या है? क्वेश्चन का सेकेंड पार्ट है कि भारत के मानसून की विशेषताएं बताइए। क्वेश्चन का सेकेंड पार्ट देखो क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मानसून, मानसून की विशेषताएं बताइए, मानसून की विशेषताएं। इसको टू द पॉइंट आप लिख देंगे, मानसून की विशेषताएं बताइए, इसको आप टू द पॉइंट लिख देंगे, आपका अलग अलग पॉइंट में आप लिख देंगे। पहली विशेषता क्या है आपका? आवर्ती पवने। पहली विशेषता क्या है आपका कि ये आवर्ती पवने हैं, पीरियाडिक विंड है। ये आवर्ती पवने हैं या पीरियाडिक विंड है। पीरियाडिक विंड का मतलब एक ऐसी पवने जो एक निश्चित समय अंतराल में अपनी दिशा में परिवर्तन करती हैं। तो मानसूनी पवने हर छह महीने में अपनी दिशा बदल देती हैं। गर्मी के टाइम में इनकी दिशा हिंद महासागर से भारत की तरफ होती है और सर्दी के टाइम में इनकी दिशा भारत से हिंद महासागर की तरफ होती है। ठीक है, उसके बाद क्या है आपका अगली विशेषता क्या है आपका कि भारत में अधिकांश जो वर्षा होती है आपका, भारत में दो मानसून है, एक ग्रीष्मकालीन मानसून और एक शीतकालीन मानसून। तो भारत में अधिकांश जो वर्षा होती है वो ग्रीष्मकालीन मानसून के द्वारा होती है, जिसे हम बोलते हैं दक्षिणी पश्चिमी मानसून। तो अधिकांश वर्षा ग्रीष्मकालीन मानसून के द्वारा, और ये वर्षा गर्मी में होती है, तो गर्मी का मौसम क्या होगा? आर्द्र होगा, और सर्दी का मौसम क्या होगा? शुष्क होगा। देखिए ग्रीष्म ऋतु आर्द्र होती है, शीत ऋतु शुष्क होती है। ठीक है, वर्षा के वितरण में असमानता होती है। भारत में अगर हम देखें, भारत में अगर हम देखें कि भारत में वर्षा की बातें करें तो भारत में वर्षा हर जगह एक समान नहीं होती है। कहीं वर्षा ज्यादा होती है तो कहीं वर्षा आपका क्या होती है? कम होती है। तो वही लिखा हुआ है, वर्षा के वितरण में असमानता है। मानसून कोई निश्चित नहीं है, समझिए आपका मानसून में निश्चितता नहीं है, कॉन्टिन्यूटी नहीं है आपका, अनिश्चित है, कभी समय से पहले आ जाएगा, कभी समय से बाद में आएगा। ठीक है, इसके अलावा आपका भारत में मानसून के द्वारा होने वाली जो वर्षा है, सुनिएगा, भारत में मानसून के द्वारा होने वाली जो वर्षा है, अधिकांश वर्षा तीन से चार महीने में होती है। पूरे के पूरे साल में तीन से चार महीने में वर्षा होती है, और वो भी कब? ग्रीष्म ऋतु में, जब मानसून का आगमन होता है, जब मानसून का आगमन होता है आपका।
उसके बाद वर्षा जो है वो स्थानीय स्थलाकृति से प्रभावित होती है। मानसूनी पवनें, मानसूनी पवनें जब भारत में प्रवेश करती हैं और जब एंट्री करती हैं, जहां जहां पर्वतों से पठारों से टकराती हैं, वहां वहां पे क्या करती हैं आपका वर्षा करा देती हैं। इसलिए लिखा हुआ है आपका स्थानीय स्थलाकृति से नियंत्रित होती है। परिवर्तिता, मानसून की परिवर्तन, मानसून में परिवर्तन होता है, परिवर्तिता। उसके बाद मानसून में अंतर। जनरली भारत में आप देखेंगे तो मानसून के द्वारा मान लीजिए किसी आपका वर्षा हो रही है, मानसून के द्वारा वर्षा हुई आपका, उसके बाद क्या हुआ, आठ से दस दिन आपका, बारह दिन, एक हफ्ता, दो हफ्ता वर्षा नहीं होती है और फिर से वर्षा होने लगती है, फिर से वर्षा होने लगती है। इसी को हम मानसून का अंतराल कहते हैं। मानसून के द्वारा होने वाली जो वर्षा उसमें गैप आ जाए, ये भी हमारे मानसून की वर्षा की विशेषता है। तो मैंने यहाँ पे माइंड मैप बनाया हुआ है, अप टू द पॉइंट लिख करके आप क्या कीजिए, आंसर कंप्लीट कर दीजिए। यहाँ पे लिख के आप अपना आंसर क्या कर देंगे, कंप्लीट कर देंगे, लास्ट में लिख देंगे। इस प्रकार यह स्पष्ट होता है कि भारत की जलवायु जो मानसूनी जलवायु है, इसकी कई विशेषताएं हैं। इन्हीं विशेषताओं के कारण भारत में अलग-अलग फसलों का उत्पादन होता है। ठीक है, भारत में अलग-अलग फसलों का उत्पादन होता है। हमारा आंसर यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा, हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो ये हमारे क्वेश्चन का पहला आंसर था आपका, ये हमारे क्वेश्चन का पहला आंसर था। अगर हम दूसरे आंसर की तरफ चले, दूसरा क्वेश्चन क्या है, कह रहा है कि भारत में ऊर्जा के स्रोत क्या है, क्या ये घरेलू मांग की पूर्ति के लिए पर्याप्त है, भारत के लिए संभावित वैकल्पिक ऊर्जा के स्रोत क्या है, समीक्षात्मक विवरण प्रस्तुत करें। ये जो क्वेश्चन है ये भी क्वेश्चन एट मार्क्स का है, ये भी क्वेश्चन क्या है आपका, एट मार्क्स का है, आठ नंबर का है। ठीक है, अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब देखो आपका, अब क्वेश्चन ये उठा कि इसका इंट्रो कैसे करें, इसका इंट्रो कैसे करें आपका, तो आप ऊर्जा के महत्व को बता सकते हैं आपका कि किसी भी देश के आर्थिक विकास के लिए, किसी भी देश के आर्थिक विकास के लिए, किसी देश की आर्थिक प्रगति के लिए ऊर्जा एक आवश्यक स्रोत है। ऊर्जा एक आवश्यक स्रोत है। ऊर्जा के अभाव में देश की आर्थिक प्रगति बाधित हो सकती है, देश की आर्थिक प्रगति बाधित हो सकती है आपका। अब उसके बाद सीधे आ जाओगे आपका कि भारत, ठीक है, अब थोड़ा सा सीधे आ जाएंगे कि भारत में भी चौथी औद्योगिक क्रांति की बातें चल रही है, अतः भारत के विकास के लिए भी ऊर्जा की आप ऊर्जा की लगातार आपूर्ति एक आवश्यक शर्त है। इतना लिखने के बाद, इतना लिखने के बाद अब हम सीधे आ जाएंगे कि भारत में ऊर्जा के स्रोत क्या है। सीधे अपने क्वेश्चन पे आ जाएंगे कि भारत में ऊर्जा के स्रोत क्या है। हम दिखाएंगे भारत में ऊर्जा के स्रोत।
ऊर्जा के स्रोत। तो हम दिखा देंगे ऊर्जा के स्रोतों में एक परंपरागत ऊर्जा के स्रोत और एक दिखा देंगे गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत या नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत। जैसे यहाँ पे हम दिखा देंगे सौर ऊर्जा, सौर ऊर्जा, यहाँ पे हम दिखा देंगे पवन ऊर्जा, पवन ऊर्जा, यहाँ पे हम दिखा देंगे भूतापीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, यहाँ पे हम दिखा देंगे ज्वारीय ऊर्जा, टाइडल एनर्जी, ज्वारीय ऊर्जा दिखा देंगे। यहाँ पे हम दिखा देंगे नाभिकीय ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा की हम बातें कर लेंगे। इसी तरह समझिए हम बातें कर लेंगे आपका बायोफ्यूल की। ऐसे हम ऊर्जा के स्रोत यहाँ पे दिखा देंगे। ऐसे यहाँ पे क्या करेंगे, हम ऊर्जा के स्रोत दिखा देंगे। उसके बाद हम देखेंगे आपका कि दूसरे पहले पक्ष में क्या लिख देंगे, परंपरागत ऊर्जा के स्रोत लिख देंगे कि परंपरागत ऊर्जा के स्रोत क्या है। तो परंपरागत ऊर्जा के स्रोत में हम लिख देंगे कोयला, कोयला लिख देंगे या कोल लिख देंगे। उसी तरह लिख देंगे प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक गैस लिख देंगे, नेचुरल गैस, नेचुरल गैस लिख देंगे। इसके बाद समझिए हम पेट्रोलियम लिख देंगे, पेट्रोलियम लिख देंगे या कच्चा तेल लिख देंगे, क्रूड ऑयल, कच्चा तेल लिख देंगे। इसके बाद समझिए हम आपका लिख देंगे आपका कि पनबिजली यहाँ पे लिख देंगे। तो ये हम क्या करेंगे, ऊर्जा के जो स्रोत हैं, ऊर्जा के जो स्रोत हैं, इन ऊर्जा के स्रोतों को हम अलग-अलग डिवाइड करें और इसकी एक लिस्ट बना देंगे, क्योंकि हमसे यही पूछा है कि ऊर्जा के स्रोत क्या है। हमसे क्या पूछा है, ऊर्जा के स्रोत क्या है। तो प्रॉपर इसकी हम एक लिस्ट बना देंगे और लिस्ट बना के दिखा देंगे कि देखिए भाई यही ऊर्जा के स्रोत हैं। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन का दूसरा पार्ट क्या है। ठीक है, क्वेश्चन का दूसरा पार्ट क्या है आपका, क्वेश्चन का दूसरा पार्ट है भारत में ऊर्जा की मांग एवं पूर्ति की तुलना। भारत में समझिए ऊर्जा की मांग एवं पूर्ति की तुलना। तो यहाँ पे एक चार्ट है, यहाँ पे एक चार्ट है आपका। चार्ट में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है फरवरी 2023 और इसकी तुलना किया हुआ है फरवरी 2022 से। समझिए 2022 से तुलना किया हुआ है। ठीक है, तो कह रहे हैं कि फरवरी 2022 में ऊर्जा की जो रिक्वायरमेंट है, ऊर्जा की आवश्यकता, एनर्जी रिक्वायरमेंट या ऊर्जा की आवश्यकता, समझो ये एक लाख सत्रह हजार दो सौ नौ।
एक लाख दस सत्रह हजार दो सौ नौ समझो आपका मिलियन यूनिट, ये मिलियन यूनिट में है आपका, ठीक है। और हमने सप्लाई कितना किया, एक लाख सोलह हजार छह सौ संतानवे। देखो डिमांड था हमारा, रिक्वायरमेंट थी एक लाख सत्रह हजार दो सौ नौ, समझो मिलियन यूनिट आपका, और रिक्वायरमेंट क्या है, सप्लाई कितने किया, एक लाख सोलह हजार छह सौ संतानवे, ठीक है। उसके बाद देखो आपका अप्रैल 2022, समझिए अप्रैल 2022 से फरवरी 2023 तक लिख देता हूं मैं, ये है अप्रैल 2022 से फरवरी 2023 तक, समझो अप्रैल 2022 से फरवरी 2023 तक की बातें करें तो रिक्वायरमेंट थी हमारे एक लाख अड़तीस हजार आपका, तो आपका रिक्वायरमेंट थी तेरह लाख बयासी हजार नौ सौ बीस, तेरह लाख बयासी हजार नौ सौ बीस, और हमने सप्लाई किया तेरह लाख पचहत्तर हजार पांच सौ इकहत्तर, तेरह लाख पचहत्तर हजार पांच सौ इकहत्तर हमने सप्लाई किया, ठीक है। उसी तरह कहा कि अप्रैल 2021 से फरवरी 2022, अप्रैल 2021 से फरवरी 2022, इसकी बातें कर लें तो एनर्जी की रिक्वायरमेंट कितनी थी, बारह लाख पचास हजार छह सौ पच्चीस, मैं बता रहा हूं मिलियन यूनिट में है आपका, ठीक है। और हमने क्या किया, सप्लाई किया बारह लाख पैंतालीस हजार पांच सौ छियालीस, ठीक है। इस प्रकार हम देख रहे हैं आंकड़े हमें क्या बता रहे हैं, आंकड़े हमें बता रहे हैं कि जितनी हमारी रिक्वायरमेंट है, समझिए आंकड़े बता रहे हैं कि जितनी हमारी रिक्वायरमेंट है उतनी सप्लाई नहीं हो पा रही है। सप्लाई हम क्या कर पा रहे हैं, कम कर पा रहे हैं, उतनी सप्लाई नहीं कर पा रही। उसी तरह समझिए अब देखिए फरवरी 2023 में डिमांड था हमारा एक लाख सत्रह हजार दो सौ नौ और सप्लाई किया हमने एक लाख सोलह हजार छह सौ संतानवे। उसी तरह देखो फरवरी 2022 में, अब 22 की बातें कर लेते हैं, फरवरी 2022 में जरूरत थी हमारी एक लाख आठ हजार, समझो एक लाख आठ हजार तीन सौ बासठ, सप्लाई हमने किया एक लाख आठ हजार बत्तीस। तो हर आंकड़ा यहां पे दिखा रहा है, आंकड़े दिखा रहे हैं कि जितना डिमांड है उतना ज्यादा हम सप्लाई नहीं कर पा रहे हैं। इसका मतलब भारत में ऊर्जा की जो मांग है, भारत में ऊर्जा की जो मांग है, ऊर्जा की मांग की तुलना में ऊर्जा की आपूर्ति कम है। ऊर्जा की आपूर्ति क्या है, कम है, ये आंकड़े हमें दिखा रहे हैं। तो जब आप इस आंसर को लिखोगे तो आंकड़े जरूर दोगे, आंकड़े नहीं दोगे तो आंसर को आप जस्टिफाई नहीं कर पाओगे, ठीक है। इससे थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। अब क्वेश्चन उठा, क्वेश्चन का अगला पार्ट क्या है, क्वेश्चन का अगला पार्ट क्या है, भारत में, क्वेश्चन का अगला पार्ट है कि भारत में में वैकल्पिक ऊर्जा के स्रोत, भारत में वैकल्पिक ऊर्जा के स्रोत क्या है, ये बताएंगे कि भारत में वैकल्पिक ऊर्जा के स्रोत क्या है। वैकल्पिक ऊर्जा के स्रोत में आप लिख देंगे पन बिजली, सौर ऊर्जा लिख देंगे, भूतापीय ऊर्जा लिख देंगे, पवन ऊर्जा लिख देंगे, जैव ऊर्जा लिख देंगे, नाभिकीय ऊर्जा लिख देंगे। लेकिन हमसे क्वेश्चन पूछा हुआ कि इसकी समीक्षा कीजिए, इसकी क्या कीजिए, समीक्षा कीजिए। हमसे ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, इसकी समीक्षा कीजिए। तो आप इसको लिखने के बाद, आप इसको लिखने के बाद आप ये बताओगे कि ये जो ऊर्जा के स्रोत हैं, जिसे हम ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत बोल रहे हैं, जिसे हम ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत बोल रहे हैं, इन वैकल्पिक स्रोतों से ऊर्जा प्राप्त करने में आपका तकनीकी सबसे बड़ी कठिनाई बनी हुई है। तकनीकी सबसे बड़ी कठिनाई बनी हुई, पॉइंट नंबर वन। दूसरा, इन्वेस्टमेंट सबसे बड़ी कठिनाई बनी हुई है। तीसरा, पर्यावरणीय चुनौतियां हैं देश में, देश में अपनी पर्यावरणीय चुनौतियां हैं, ठीक है। तो सबकी अपनी अपनी लिमिटेशन है, सबकी क्या है आपका अपनी अपनी क्या है लिमिटेशन है, अपनी अपनी समझो सीमाएं हैं। उसके बाद सीमाओं को, लिमिटेशन को लिखना है आप लोगों को, याद रखिएगा, समीक्षा करना पूछा हुआ है, लिमिटेशन को आपको लिखना है। उसके बाद क्या करेंगे, एक चार्ट दिखा देंगे, उसके बाद एक चार्ट दिखा दीजिएगा और चार्ट दिखा करके आप बता दीजिएगा कि देश में ऊर्जा के जो वैकल्पिक स्रोत हैं उन वैकल्पिक स्रोतों का इंपॉर्टेंस कितना है। आप देख लीजिए, ठीक है, देश में समझो आप देख लीजिए आपका कोल जो है आपका देख लीजिए सबसे अधिक उत्पादन अभी भी कोल के द्वारा होता है। देखिए सबसे अधिक उत्पादन अभी भी कोल के द्वारा होता है। गैस देखिए आपका छह परसेंट के आसपास है। विंड एनर्जी देखिए आपका, विंड एनर्जी, उसके बाद देखिए आपका ये सोलर एनर्जी है, ये सोलर एनर्जी है, उसके बाद ये हाइड्रो पावर प्लांट है, ठीक है, हाइड्रो पावर प्लांट है आपका, पन बिजली है, हाइड्रो पावर प्लांट, और ये हो जाएगा आपका अदर, ये हो जाएगा आपका अदर्स। ये आंकड़ा समझो, ये आंकड़ा हमें बता रहा है, दर्शा रहा है कि आज भी हमारी निर्भरता कोयले पर ही है, कोयले पे हमारी निर्भरता बहुत ज्यादा है। तो इस प्रकार दिखा करके आप बताओगे कि ऊर्जा के जो वैकल्पिक स्रोत हैं, ऊर्जा के इन वैकल्पिक स्रोतों की क्या समस्याएं हैं, देश में क्या चुनौतियां हैं, उनका परसेंटेज कितना है, ये सब आप दिखा दो। लास्ट में इतना करने के बाद निष्कर्ष लिख दोगे। इस प्रकार यह स्पष्ट है कि देश में ऊर्जा की आवश्यकता की तुलना में ऊर्जा का उत्पादन अभी कम है, अतः आवश्यकता इस बात की है कि सरकार ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोतों को बढ़ावा दे, वैकल्पिक स्रोतों को बढ़ावा दे और वैकल्पिक स्रोतों को बढ़ावा दे करके ऊर्जा की जरूरतों को पूरा करके आर्थिक विकास की गति को तीव्र बनाए। इतना लिख करके आप अपना आंसर कंप्लीट कर दोगे। इतना लिखने के बाद आपका आंसर क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा।
ठीक है, तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या है कि भारत में पर्यटन उद्योग की स्थिति की विवेचना कीजिए एवं इसके भविष्य का विश्लेषण कीजिए। ये भी क्वेश्चन आपका एट मार्क्स का है, समझिए, ये भी क्वेश्चन आपका एट मार्क्स का है, आठ नंबर का ये भी क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में सबसे पहले इंट्रोडक्शन लिखेंगे, इस क्वेश्चन में इंट्रोडक्शन लिखेंगे और इंट्रोडक्शन में थोड़ा सा आप दिखाएंगे पर्यटन, पर्यटन दिखाएंगे और भारत, थोड़ा सा ये दिखा देंगे, पर्यटन और भारत को थोड़ा सा दिखा देंगे। लिख देंगे आपका कि भारत में पर्यटन, भारत समझो पर्यटन उद्योग के क्षेत्र में विश्व की अग्रणी देशों में आता है। भारत पर्यटन उद्योग के क्षेत्र में विश्व के अग्रणी देशों में गिना जाता है या अग्रणी देशों में आता है। भारत में पर्यटन उद्योग देश के शीर्ष सेवा क्षेत्रों में से एक है। साथ ही साथ कुल जीडीपी में पर्यटन उद्योग की भूमिका छह दशमलव दो तीन परसेंट है और कुल रोजगार में आठ दशमलव सात आठ परसेंट आपका योगदान पर्यटन उद्योग करता है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक इंट्रोडक्शन हो जाएगा, ये हमारा एक इंट्रोडक्शन हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन का डिमांड देखिए ये है, क्वेश्चन के डिमांड में पूछा हुआ है देश में पर्यटन उद्योग की स्थिति क्या है। जब देश में पर्यटन उद्योग की स्थिति की बातें करेंगे तो यहां पे आपको डाटा चाहिए, यहां पे आप क्या करेंगे, डाटा का उपयोग करेंगे, यहां पे आपको डाटा चाहिए। अगर डाटा आपको मिला, डाटा अगर आप देते हो, इसका आंसर क्या कहते हैं आप कर ले जाओगे। डाटा अगर आप देते हो इसका आंसर आप कर ले जाओ, ठीक है। तो अगर यहां पे आपको डाटा देना होगा, कुछ डाटा देंगे आपका, भारत में पर्यटन उद्योग की क्या स्थिति है, तो डेटा देंगे। आप बताएंगे कि भारत के कुल सकल घरेलू उत्पाद में, कुल जीडीपी में इसकी भूमिका छह दशमलव दो तीन परसेंट है, छह दशमलव दो तीन परसेंट है आपका। भारत के कुल रोजगार के सृजन में इसकी भूमिका आठ दशमलव सात आठ परसेंट है। देखिए भारत में जो अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक आए हैं दो हज़ार बाईस में, वो आए छह दशमलव एक नौ मिलियन, ठीक है, और दो हज़ार इक्कीस में आता है वन पॉइंट फाइव टू मिलियन। आप दिखाएंगे कि भारत में घरेलू पर्यटन कितना आया है और पूंजी निवेश, ठीक है। तो इसके लिए आपको डेटा चाहिए, इसके लिए आपको क्या चाहिए, आपका डेटा चाहिए, और डेटा के बाद आप क्या करेंगे, लिखते चले जाएंगे, ठीक है। अब थोड़ा सा कुछ डेटा देख लीजिए, कुछ थोड़ा सा डेटा देख लीजिए। देखिए ये कुछ डेटा है आपके सामने, यहां पे कुछ डेटा है, देख लीजिए, कुछ डेटा यहां पे लिखा हुआ है। जैसे मान लीजिए दो हज़ार ग्यारह, ठीक है, दो हज़ार ग्यारह में समझो मिलियन में लिखा हुआ है फॉरेन tourist visits in India, ये मिलियन में लिखा हुआ है। ये क्या है आपका, मिलियन में लिखा हुआ है। 2011 में उन्नीस दशमलव पांच जीरो मिलियन था, 12 में कुछ कम हुआ अठारह दशमलव दो छह हुआ, 2013 में उन्नीस दशमलव नौ पांच, चौदह में बाईस दशमलव तीन तीन, पंद्रह में तेईस दशमलव तीन तीन मिलियन, सोलह में चौबीस दशमलव सात वन मिलियन था, सत्रह में छब्बीस दशमलव आठ वन मिलियन, अट्ठारह में अट्ठाईस दशमलव आठ सात, उन्नीस में इकतीस दशमलव चार पांच। उसके बाद समझो आपका जानते हो कि कोरोना आ गया तो कोरोना में आपका कम हुआ, 20 में सात दशमलव एक सात, इक्कीस में देखो कितना कम हो गया, एक दशमलव जीरो, इक्कीस में देखो कितना कम हो गया, एक दशमलव जीरो पांच, कोरोना का टाइम है आपका। उसके बाद 2022 में फिर से ये बढ़ा और ये हो गया eight point five nine, eight point five nine million. ये कुछ आंकड़े हैं जो ये बता रहे हैं कि भारत में पर्यटन की स्थिति क्या है। ये कुछ आंकड़े हैं जो बता रहे हैं भारत में पर्यटन की स्थिति समझो क्या है। आ रही इतनी बात समझ में, ठीक है। इसके अलावा अगर हम भारत में डोमेस्टिक पर्यटन की बातें करें, देखो number of, number of domestic tourist visit to states and union territory, ये भी आपका मिलियन में है, ये भी आपका मिलियन में है कि भारत में समझो डोमेस्टिक स्तर पे अलग-अलग राज्यों में और यूनियन टेरिटरी में कितने पर्यटन समझो आए हैं, कितने पर्यटक क्या है आए हैं। देख लीजिए 2011 में आठ सौ चौसठ दशमलव पांच थ्री मिलियन, 2012 में एक हजार पैंतालीस दशमलव पांच, तेरह में आप देख सकते हैं ग्यारह सौ बयालीस दशमलव पांच थ्री, चौदह में बारह सौ बयासी दशमलव आठ जीरो, पंद्रह में चौदह सौ इकतीस दशमलव नौ सात समझो, उसके बाद सोलह में सोलह सौ पंद्रह दशमलव तीन पांच, सत्रह में सोलह सौ सत्तावन दशमलव पांच पांच, अट्ठारह में आपका अठारह सौ तिरपन दशमलव सात आठ, उन्नीस में तेईस सौ इक्कीस दशमलव नौ आठ, दो हजार समझो बीस में छह सौ दस दशमलव दो दो, दो हजार इक्कीस में छह सौ सतहत्तर दशमलव छह तीन और दो हजार बाईस में सत्रह सौ तिरपन, सत्रह सौ इकतीस दशमलव जीरो वन। अब देख सकते हैं आपका यहाँ पे देख रहे हैं बीस और इक्कीस में बहुत कम हो, बीस और इक्कीस में बहुत कम होंगे। ये कोरोना का पीरियड है, कोरोना का फेज है, उस कोरोना के फेज में आपको क्या हो रहा है, आपका पर्यटन बिल्कुल कम हो गए थे। तो ये नंबर देना पड़ेगा क्योंकि हमसे पूछा है, हमसे पूछा है कि भारत में पर्यटन की स्थिति क्या है ये बताइए हमसे, तो हमें आंकड़े देने पड़ेंगे, नंबर देने पड़ेंगे। देखिए भारत में पर्यटन की स्थिति क्या है, तो जीडीपी में कितना भूमिका है बता दिया, रोजगार में कितना भूमिका है बता दिया, कितना समझो आपका पूंजी निवेश हुआ है बता दिया, कितना समझो आपका खर्च आता है ये बता दिया गया, कितने अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक भारत आते हैं और कितने डोमेस्टिक ये भी बता दिया। इससे हमारा आंसर कंप्लीट हुआ कि भारत में पर्यटन की स्थिति क्या है, ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हुआ। उसके बाद हमसे पूछा गया कि भारत में पर्यटन का भविष्य क्या है। ध्यान सुनिए, भारत में पर्यटन का भविष्य क्या है ये हमसे पूछा गया। तो भारत में पर्यटन का भविष्य, तो ये भारत में पर्यटन का भविष्य क्या है ये हमसे पूछा, ठीक है। तो इसको टू द पॉइंट लिख देंगे। पर्यटन के भविष्य के टॉपिक को हम क्या करेंगे बच्चे, टू द पॉइंट यहां पे लिख देंगे। तो हम बोलेंगे आपका कि भारत के लिए आपका, भारत के लिए आप समझो, भारत के लिए वैश्विक अवसर बहुत ज्यादा है। भारत में आपका ऐतिहासिक विरासत है, भारत आपका जैव विविधता का केंद्र है, भारत में आपका भौगोलिक विरासत है, ठीक है। तो ये सब पर्यटन का एक बहुत बड़ा केंद्र है, ठीक है। उसके बाद समझो भारत में पर्यटन के लिए अपार संभावनाएं विद्यमान है। भारत को अभी जी ट्वेंटी की अध्यक्षता मिली है, तो भारत ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किया है और सफलतापूर्वक इसे संपन्न किया है। इससे दुनिया का विश्वास भारत पे बढ़ा है कि भारत में सिक्योरिटी अच्छी है, सुरक्षा अच्छा है। इससे भारत में पहले की तुलना में अत्यधिक लोग आएंगे पर्यटन के लिए, भारत भ्रमण के लिए। यह हमारे पर्यटन के लिए अच्छा है, सुनहरे भविष्य के लिए अच्छा है। इसके अलावा भारत सरकार के द्वारा इंटीग्रेटेड समझो सिस्टम का विकास किया गया है, इंटीग्रेटेड सिस्टम का विकास किया गया है जिससे पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। भारत सरकार ने आपका एक योजना चलाई है, एक राज्य एक आपका मस्कट, वन स्टेट वन मस्कट, एक राज्य के लिए एक शुभंकर की योजना चलाई है। इससे हर राज्यों में पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा, तो भविष्य आपका सुरक्षित है। इसके अलावा सरकार की प्रोत्साहनकारी पहले, सरकार क्या कर रही है, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए कई आपका कई पहल, कई योजनाएं लेकर के आई है। और ये जो योजनाएं हैं, ये भविष्य, ये योजनाएं जो हैं, ये भारत में पर्यटन के उज्जवल भविष्य का मार्ग प्रशस्त करेंगी, मार्ग निर्धारित करेंगी। ये योजनाएं कौन सी हैं, तो ज्यादा नहीं, थोड़ा सा लिख दीजिएगा। योजनाएं पहले देखो अपना देश पहल, मिशन प्रसाद योजना धार्मिक क्षेत्रों के लिए, धार्मिक क्षेत्रों के लिए, ठीक है, स्वदेश दर्शन योजना और राष्ट्रीय पर्यटन नीति 2022, ठीक है। इसकी सहायता से भारत सरकार देश में पर्यटन को लगातार बढ़ावा दे रही है। अब बताओ, अगर देश में पर्यटन को लगातार बढ़ावा मिल रहा है तो देश में पर्यटन उद्योग का जो भविष्य है वह भविष्य उज्जवल है कि नहीं है? आपका भविष्य उज्जवल है। लास्ट में छोटा सा एक निष्कर्ष लिख देंगे। इस प्रकार यह स्पष्ट होता है कि देश भारत पर्यटन के भारत पर्यटन के लिए विख्यात प्रमुख देशों में गिना जाता है।
भारत सरकार की प्रोत्साहनकारी नीतियां देश में पर्यटन उद्योग को बढ़ावा देने में कारगर साबित हुई हैं तथा भारत में पर्यटन उद्योग एक पर्यटन जो उद्योग है एक विकसित उद्योग के रूप में जाना जाता है। ठीक है, तो ज्यादा नहीं, छोटा सा आप क्या करेंगे, कंक्लूजन लिख देंगे, अपना आंसर कंप्लीट कर देंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन है बच्चे, ये जो क्वेश्चन है आप लोग, ये देखिए आपके बिहार स्पेशल क्वेश्चन, ये बिहार स्पेशल क्वेश्चन है। बिहार में जातिगत जनगणना हुई है, आप लोगों ने पढ़ा होगा कि बिहार में जातिगत जनगणना हुई थी, तो जातिगत जनगणना जो हुई है उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा हुआ, उसी से रिलेटेड ये क्या किया हुआ है आपका क्वेश्चन पूछा हुआ है, समझिए, उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा हुआ। क्वेश्चन क्या है समझिए, ये क्वेश्चन आपका सेवन मार्क्स का है, सात नंबर का क्वेश्चन है, सेवन मार्क्स या सात नंबर का क्वेश्चन। क्वेश्चन पूछा हुआ है कि बिहार में अनुसूचित जाति एवं जनजाति जनसंख्या के वितरण का वर्णन कीजिए तथा इसकी सामाजिक आर्थिक दशाओं के स्तरों पर टिप्पणी कीजिए। छोटा सा क्वेश्चन है आपका, ठीक है। तो छोटे से क्वेश्चन में सबसे पहले आप दिखा देंगे इंट्रोडक्शन में, चाहे तो अनुसूचित जाति के बारे में लिख दीजिए या चाहे तो आप दिखा दीजिए बिहार, बिहार और बिहार में अनुसूचित जाति, बिहार में अनुसूचित जाति ये दिखा दीजिए, अनुसूचित जाति ये दिखा दीजिए। चाहे तो आप लिख दीजिएगा कि अनुसूचित जातियां और अनुसूचित जनजातियां क्या होती हैं, आप चाहें तो इसको लिख दीजिएगा, मैं तो बोलूंगा लिख दीजिएगा आपका कि 1931 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जनजातियों को बहिष्कृत और आंशिक रूप से बहिष्कृत क्षेत्रों में रहने वाली पिछड़ी जातियों के रूप में जाना जाता है। एक परिभाषा चाहे तो आप लिख सकते हैं, इंट्रोडक्शन में उसकी परिभाषा आप लिख सकते हैं। इसके बाद क्या करना है, इंट्रोडक्शन लिखने के बाद मेन क्वेश्चन पे आ जा रहा है आपका, ठीक है, मेन क्वेश्चन पे क्या करना है आपका आ जाना है। तो सीधे यहां से आपका मेन क्वेश्चन पे आ जाओगे। मेन क्वेश्चन में आप ये दिखाओगे कि बिहार में अनुसूचित जाति का आपका क्षेत्रफल कितना है, बिहार में अनुसूचित जाति आपकी कितनी है, तो सीधे हम लिखेंगे बिहार में अनुसूचित जाति क्या बोलेंगे आपका, लगभग समझो उन्नीस दशमलव छह पांच परसेंट, उन्नीस दशमलव छह पांच परसेंट या कहीं कहीं बीस परसेंट भी लिखा होगा, तो राउंड फिगर में बीस परसेंट कर देता है। उन्नीस दशमलव छह पांच परसेंट कुल जनसंख्या का उन्नीस दशमलव छह पांच परसेंट अनुसूचित जाति है, ठीक है। और ये टोटल आपका 2.6 करोड़ है, दो दशमलव छह करोड़, जिसका परसेंटेज होता है उन्नीस दशमलव छह पांच। राउंड फिगर में आपका कहीं बीस परसेंट भी लिखा होगा, कोई गलत नहीं है आपका। उसके बाद बिहार की सामाजिक ढांचे में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका है। बिहार का जो सामाजिक ढांचा है उसमें अनुसूचित जाति का एक महत्वपूर्ण भूमिका है।
ठीक है, उसके बाद आपका अगर हम देखें तो मैक्सिमम अनुसूचित जो जातियां हैं वो गया जिले में, बिहार का जो गया जिला है वहां पे आपका अधिकतम अनुसूचित जाति पाई जाती है। इसके बाद अनुसूचित जनजाति के बारे में लिखेंगे, बिहार में शेड्यूल्ड ट्राइब्स के बारे में लिखेंगे, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के बारे में लिखेंगे। अभी जो जनगणना हुई है उसमें तो बिहार की कुल जनसंख्या में शेड्यूल्ड ट्राइब्स आपके 22 लाख हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब्स आपके 22 लाख हैं। कुल जनसंख्या में इसका जो परसेंटेज है एक दशमलव छह आठ परसेंट है, एक दशमलव छह आठ परसेंट है आपका। ठीक है, बिहार के सामाजिक दृष्टिभूमि में इनकी भूमिका आवश्यक है। अगर हम बिहार के सामाजिक और आर्थिक दृष्टिभूमि की बातें करें तो बिहार के सामाजिक और आर्थिक दृष्टिभूमि में समझो आपका सामाजिक और आर्थिक दृष्टिभूमि में इसकी भूमिका बहुत ज्यादा नहीं है। बड़ा आवश्यक हो गया है, बड़ा जरूरी हो गया है कि सामाजिक और आपका और सामाजिक दृष्टिभूमि में इनकी भूमिका को महत्वपूर्ण बनाया जाए, याद रखिएगा। इसके बाद ये क्वेश्चन का पहला पार्ट हो जाएगा। क्वेश्चन का आपका जब थोड़ा सा इसमें लिख देंगे आपका कौन कौन से महत्वपूर्ण जिले हैं, कुछ जिलों का नाम लिख देना, पश्चिमी चंपारण, कटिहार, जमुई, बांका, पूर्णिया, ये कुछ जिले हैं जहां पे अनुसूचित जनजातियों की संख्या सबसे ज्यादा है, जहां पर अनुसूचित जनजातियों की संख्या सबसे ज्यादा है। ठीक है, इससे हम आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आप दिखाओगे कि अनुसूचित जाति तथा जनजाति की सामाजिक आर्थिक स्थिति, अनुसूचित जाति की दिखाओगे, अनुसूचित जाति की बातें करेंगे आपका सब जो सबसे ज्यादा सामाजिक आर्थिक जो स्थिति खराब है बिहार में वह अनुसूचित जाति की है। लगभग समझो आप लोग समझिए बयालीस दशमलव forty two point nine three percent परिवार, ध्यान से समझिए, forty two point nine three percent जो आपके परिवार हैं वो गरीब परिवार हैं। ठीक है, और इनकी आर्थिक स्थिति सबसे खराब है। अनुसूचित जनजाति की बातें करेंगे, आपका शेड्यूल्ड ट्राइब्स की बातें करेंगे तो यहां पर समझिए 42.7% परिवार गरीब है। अनुसूचित जनजाति में 42.7% परिवार गरीब है, तो सबसे ज्यादा गरीबी यहां बैठी हुई है अनुसूचित जनजाति में। तो मुझे बताओ, अगर आपसे पूछा जाए कि बिहार के, बिहार में किसकी आर्थिक स्थिति सबसे खराब है, किसकी आर्थिक स्थिति सबसे कमजोर है, तो आंकड़े आपको बता रहे हैं, आंकड़े आपको बता रहे हैं आपका कि सबसे खराब आर्थिक स्थिति किसकी है, अनुसूचित जाति की है। ठीक है, इसी को आपको लिख देना है, आप लिख करके अपना आंसर कंप्लीट कर दीजिएगा। लिखने के बाद आप अपना आंसर कंप्लीट कर दीजिएगा, इतना ही आपको लिखना था।
ठीक है, इससे हम आगे बढ़ेंगे, इससे हम आगे बढ़ेंगे। तो अगला क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है आपका। भारत को प्रमुख भौतिक भूभागों में विभाजित कीजिए तथा उस प्रदेश का वर्णन कीजिए जिसमें बिहार राज्य की भूमि शामिल, बिहार राज्य की भूमि शामिल हो। ठीक है, ये भी क्वेश्चन आपका सेवन मार्क्स का है, ये भी आपका सेवन मार्क्स का क्वेश्चन है। ठीक है, अब इसमें इंट्रोडक्शन में सीधा लिख देंगे आपका भौतिक प्रदेश क्या है या फिजिकल रीजन क्या है आपका। तो सीधा सा बोल सकते हैं आपका कि प्राकृतिक विशेषताओं के आधार पर, प्राकृतिक विशेषताओं के आधार पर, भौतिक विशेषताओं के आधार पर किसी भी प्रदेश को अलग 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 भागों में विभाजित करना, अलग अलग भागों में विभाजित करना भौतिक विभाजन कहलाता है, भौतिक विभाजन कहलाता है। उसके बाद लिखना होगा कि भारत को भौतिक विशेषताओं के आधार पर, ठीक है, भारत को भौतिक विशेषताओं के आधार पर निम्नलिखित भागों में विभाजित किया जाता है। ठीक है, उसके बाद आप क्या करेंगे, दिखा देंगे भारत के अलग अलग भौगोलिक प्रदेश, भारत के अलग अलग भौगोलिक प्रदेश आप दिखा देंगे, दिखा देंगे आप उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, उत्तर का पर्वतीय प्रदेश दिखा देंगे, नॉर्दर्न माउंटेन रीजन ऐसे ही दिखा देंगे आप लोग, एक मैप भी बनाएंगे, northern mountain region, mountain region. फिर दिखा देंगे great plain of north India, great plain of north India, ये दिखा देंगे। उसके बाद दिखा देंगे दक्षिण का पठार, साउदर्न प्लेटू या दक्षिण का पठार। फिर दिखा देंगे मरुस्थली प्रदेश, डेजर्ट रीजन या great Indian desert, great Indian desert, ये दिखा देंगे। फिर दिखा देंगे आप तटीय प्रदेश, कोस्टल रीजन, कोस्टल रीजन या तटीय प्रदेश दिखा देंगे। फिर आपका दिखा देंगे द्वीपीय प्रदेश, आइलैंड्स, द्वीपीय प्रदेश या आइलैंड्स दिखा देंगे। आ रीति भाषा में तो ये अलग से अलग दिखा देंगे। इसके बाद एक मैप बनाइएगा, मैप बनाना बहुत जरूरी है। इसके बाद क्या करना है आपको, एक मैप बनाना है, मानचित्र बना लेना है। इस मानचित्र में आपको अलग अलग प्रदेश दिख रहे हैं, जैसे ये जो प्रदेश आपको दिख रहा है ये उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, उत्तर का पर्वतीय प्रदेश जो आपको ब्राउन कलर में दिख रहा है, जो भी रीजन आपको डार्क ब्राउन कलर में दिख रहा है वह उत्तर का पर्वतीय प्रदेश है, उत्तर का पर्वतीय प्रदेश है। उसके बाद जो आपको ग्रीन रीजन में दिख रहा है, जो आपको ये लाइट ग्रीन दिख रहा है, ये लाइट ग्रीन हो गया, इसको आप लिख देंगे आपका मैदान, ठीक है, नॉर्दर्न प्लेन। उसके बाद जो आपको दिख रहा है येलो कलर में जो दिख रहा है, ये हो गया आपका मरुस्थली प्रदेश। फिगर जरूर बनाना है, फिगर बनाने से मार्क्स आपके थोड़े बढ़ जाएंगे। मरुस्थली प्रदेश है। उसके बाद ये जो तट के आसपास देख रहे हैं, ये जो तट के आसपास देख रहे हैं, ये तटीय प्रदेश हो जाएगा, तटीय प्रदेश हो जाएगा। उसके बाद अरब सागर में आपका लक्षद्वीप हो जाएगा और इधर आपका अंडमान निकोबार हो जाएगा। तो फिगर बनाकर के अलग अलग भागों में आपको क्या कर देना है, डिवाइड कर देना है, ठीक है, डिवाइड कर देना है। इसके बाद अगर हम देखें, इसके बाद देखें तो क्वेश्चन क्या पूछा है, इसके बाद क्वेश्चन पूछा है कि उस भाग की चर्चा कीजिए, उस भाग की चर्चा कीजिए जिसमें बिहार की भूमि शामिल है। कह रहा है कि उस भाग की चर्चा कीजिए जिसमें बिहार की भूमि शामिल है। मुझे बताओ, बिहार का अधिकांश जो भाग है, बिहार का अधिकांश जो भाग है, समझना, अधिकांश जो भाग है वह मैदानी प्रदेश है। बिहार का अधिकांश भाग मैदानी प्रदेश है। बिहार का अधिकांश भाग ग्रेट आपका प्लेन ऑफ नॉर्थ इंडिया में बैठा हुआ है। हाँ, बिहार का पश्चिमी जो दक्षिणी भाग है, पर बिहार का जो संकीर्ण दक्षिणी प्रदेश है, नैरो आपका साउदर्न रीजन है, वो दक्षिण के पठार से टच करता है, लेकिन वह एरिया बहुत कम है। वह एरिया क्या है आपका, बहुत कम है। बिहार का अधिकांश भाग जो है आपका, वो आपका उत्तर भारत के विशाल मैदान में शामिल है। तो हमें क्या करना है आपका, डिस्कस कर देना है उत्तर भारत के विशाल मैदान का, ठीक है, हमें डिस्कस कर देना है आपका उत्तर भारत के विशाल मैदान, इसका डिस्कस कर देना है, इसका विस्तार दिखा देना है कि कहां से कहां तक इसका विस्तार है, दिखा दीजिएगा कि पश्चिम में आपका पंजाब से लेकर के आपका पूरब में असम तक इसका विस्तार है। उसके बाद इसका उत्पत्ति दिखा दीजिएगा, इस मैदान की जो उत्पत्ति हुई, इस मैदान की उत्पत्ति हुई है वो नदियों के द्वारा, ठीक है, वो नदियों के द्वारा अवसादीकरण का परिणाम है। नदियों ने, भारत की महान नदी तंत्रों ने लंबे समय तक अवसादों का निक्षेपण किया और अवसादों के जमाव के कारण इसका निर्माण। इसके बाद आपका दिखा दीजिएगा, विशेषता दिखा देना, इसकी विशेषता दिखा देना कि पश्चिम से पूरब की तरफ इसका ढाल है, ठीक है। ये समतल उपजाऊ मैदान है, इसको क्या कहते हैं, भाबर खादर बांगर में बांटते हैं। यहाँ पे रेह और कुल्लर पाए जाते हैं, ढाल दिखा दीजिएगा, ठीक है, जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। उसके बाद दिखा देना इसका क्लासिफिकेशन, इसका वर्गीकरण दिखा दीजिएगा, पंजाब हरियाणा का मैदान। उसके बाद दिखा देना गंगा का मैदान, गंगा के मैदान को थोड़ा ज्यादा फोकस कर दीजिएगा, गंगा के मैदान को थोड़ा ज्यादा फोकस कर देना है। गंगा के मैदान में ऊपरी गंगा का मैदान, मध्यवर्ती गंगा का मैदान, निचले गंगा का मैदान, इसको दिखा दीजिएगा। और लास्ट में इसका इंपॉर्टेंस दिखा दीजिएगा, लास्ट में इसका इंपॉर्टेंस दिखा दीजिएगा, महत्व दिखा दीजिएगा, आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। लास्ट में इसका इंपॉर्टेंस महत्व दिखा देना, आपका आंसर क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। आरी में। तो ये हमारे शॉर्ट आंसर थे, ये हमारे क्या थे आपके छोटे छोटे वाले क्वेश्चन थे आपके, तीन क्वेश्चन आठ नंबर के और दो क्वेश्चन आपके सेवन मार्क्स के, ठीक है। टोटल हो जाएंगे थर्टी एट मार्क्स, टोटल हो जाएंगे आपके थर्टी एट मार्क्स हो जाएंगे, ठीक है। इतना करके आप अपना आंसर पूरा करेंगे। अब यहां के बाद हम लॉन्ग आंसर में चले, यहां के बाद हम लॉन्ग आंसर में चले। लॉन्ग आंसर में पहला जो क्वेश्चन है वह है बिहार स्पेशल, समझिए, वह है बिहार स्पेशल। पहला जो क्वेश्चन बिहार स्पेशल क्वेश्चन है, और ये जो क्वेश्चन है ये है आपका थर्टी एट मार्क्स। ये क्वेश्चन थर्टी एट मार्क्स का है, इसका मतलब इसमें कई क्वेश्चन जुड़े होंगे। अगर ये थर्टी एट मार्क्स का है तो इसमें क्या होगा, कई क्वेश्चन जुड़े होंगे आपके। जैसे क्वेश्चन क्या है ये पढ़िए पहले, बिहार की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक की व्याख्या कीजिए। ये देखिए क्वेश्चन का पहला पार्ट, ये क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है। पहले क्वेश्चन को तोड़ लीजिए, ब्रेक डाउन कर लेंगे तो लिखना थोड़ा आसान हो जाए। उसके बाद है राज्य में जलवायु कृषि क्षेत्र को कितने भागों में विभाजित किया गया है, ये क्वेश्चन का दूसरा पार्ट है, ये क्वेश्चन का सेकेंड पार्ट हो गया। उसके बाद कह रहा है कि यहां पर साल में कितने मौसम पाए जाते हैं, ये हो गया क्वेश्चन का थर्ड पार्ट। और उसके बाद इस मौसम के कृषि पर प्रभाव की विवेचना कीजिए, ये हो गया क्वेश्चन का फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट देखिए क्वेश्चन चार पार्ट में डिवाइड है, क्वेश्चन चार पार्ट में बचा हुआ है, ध्यान समझिएगा, चार पार्ट में बचा हुआ है, लॉन्ग क्वेश्चन है, इतना आसानी से BPSC नंबर देने वाली नहीं है, ये बड़ा क्वेश्चन है आपका, ठीक है। और क्वेश्चन को चार पार्ट में बांटा गया। अगर आप लोगों ने मेरी बिहार स्पेशल की क्लास पढ़ी होगी, बिहार स्पेशल की क्लास देखी होगी, तो उसमें बिहार इस बिहार का बिहार की जलवायु हमने पढ़ाया हुआ है, यूट्यूब पे भी पढ़ी होगी वह क्लास, तो शायद यूट्यूब पे भी पढ़ी होगी, आप देख सकते हैं। बिहार की जलवायु के बारे में हमने पढ़ाया हुआ और खूब डिटेल में पढ़ाया, ठीक है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन का अगर हम चर्चा करें, इस क्वेश्चन की अगर हम बातें करें, तो सबसे पहले इस क्वेश्चन का इंट्रोडक्शन, सबसे पहले क्वेश्चन के हम इंट्रोडक्शन की बातें करते हैं, इंट्रोडक्शन की बातें करते हैं। तो इंट्रोडक्शन में आप क्या कीजिए, बिहार की जलवायु के बारे में लिख दीजिए। इंट्रोडक्शन में आप लिख दीजिए बिहार की जलवायु या क्लाइमेट ऑफ बिहार, बिहार की जलवायु या क्लाइमेट ऑफ बिहार, इसके बारे में लिख दीजिए। चार पॉइंट लिखे हुए हैं, आप पैराग्राफ वाइज लिखिएगा, ठीक है। आप लिखिएगा कि बिहार की जलवायु, बिहार की जलवायु उष्णकटिबंधीय जलवायु का उदाहरण है, जो उष्णकटिबंधीय जलवायु का उदाहरण है, उदाहरण है जो कि मानसूनी जलवायु है। बिहार की जलवायु में महाद्वीपीय जलवायु की भी विशेषताएं पाई जाती है तथा यहां पर वर्ष के अधिकांश समय तक, वर्ष के अधिकांश समय, समय तक वायु में पर्याप्त नमी रहती है, वायु में पर्याप्त नमी रहती है। यही तो है बिहार की स्पेशलिटी, यही तो है बिहार की स्पेशलिटी आपका अड़तीस नंबर, अड़तीस मार्क्स के क्वेश्चन है और आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। चलो, तो ये आपका इंट्रोडक्शन हमने चार पॉइंट लिखा हुआ है, आप इसको पैराग्राफ में लिखिएगा। आप इसको क्या कीजिएगा, पैराग्राफ में लिखिएगा और पैराग्राफ में लिख करके आप इसका इंट्रोडक्शन पूरा कर दीजिएगा। उसके बाद हमें मेन क्वेश्चन पे आ जाना। क्वेश्चन का डिमांड क्या है, बिहार की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक, factors, factors climate of Bihar, factor that affecting the climate of Bihar, Bihar की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से कारक है आपका, ठीक है, कौन कौन से कारक है उसकी बातें करने वाले, फैक्टर्स की बातें करने वाले हैं, कौन कौन से फैक्टर्स है, ठीक है। तो सबसे पहला फैक्टर्स क्या है, बंगाल की खाड़ी से निकटता। बिहार चूंकि बंगाल की खाड़ी के समीप है, तो आप बताइए अगर ये बंगाल की खाड़ी के समीप होगा तो वहां से आने वाली पवनें ज्यादा आर्द्र होंगी, इसलिए बिहार के पूर्वी भाग में ज्यादा वर्षा होती है और जैसे जैसे पूरब से पश्चिम की तरफ जाते हैं सामान्यतः वर्षा कम होती जाती है।
उत्तर में हिमालय की स्थिति, चूंकि उत्तर में हिमालय है तो बंगाल की खाड़ी से आने वाली जो पवनें हैं वो हिमालय से टकरा जाती हैं और टकरा करके आपका वर्षा करा देती हैं। उसके बाद दक्षिण में पठार एवं पहाड़, दक्षिण में पठार और पहाड़ियां हैं जो कि शुष्क प्रदेश है। इसीलिए बिहार का जो दक्षिणी संकीर्ण प्रदेश देखोगे आप लोग, बिहार का जो दक्षिणी संकीर्ण प्रदेश देखेंगे वहां की जलवायु आपको शुष्क दिखाई देगी। काल बैसाखी, काल बैसाखी क्या है आपका स्थानीय नाम है, ठीक है। उसके बाद ग्रीष्मकालीन तूफान, बंगाल की खाड़ी में जो तूफान बनते हैं, बंगाल की खाड़ी में जो ग्रीष्मकाल में तूफान बनते हैं, उन तूफान के कारण भी आपका बिहार में वर्षा होती है, जो कि क्या करते हैं, बिहार की जलवायु को प्रभावित करते हैं। उसके बाद दक्षिण पश्चिम मानसून की क्रियाशीलता, जो दक्षिणी पश्चिमी मानसून है, दक्षिणी पश्चिमी जो मानसून है जिसे जनरली हम ग्रीष्मकालीन मानसून भी कहते हैं, तो ग्रीष्मकालीन जो मानसून है, समझो ग्रीष्मकालीन जो मानसून है, अगर ये बहुत ज्यादा सक्रिय है, अगर यह बहुत ज्यादा सक्रिय है तो बिहार में ज्यादा वर्षा होगी, अगर इसकी सक्रियता कम है तो वर्षा भी कम होगी। तो ये बिहार की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक। आपको क्या करना है, ठीक है, हेडिंग नहीं डालना है, ऐसे लाइन लिखना है और हर फैक्टर के बारे में चार पॉइंट, आपको हर फैक्टर के बारे में चार लाइन, पांच लाइन, चार लाइन, पांच लाइन आपको लिखते हुए चले जाना है। हर फैक्टर के बारे में चार लाइन, पांच लाइन आपका लिखते हुए चला जा चले जाएंगे आप, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है कि बिहार में प्रमुख मौसम कौन से। अगला क्वेश्चन क्या है आपका, बिहार में प्रमुख मौसम, ठीक है। तो बिहार के मौसम को आप क्या कीजिए, बांट दीजिए, तीन भागों में बांट दीजिए, ठीक है। क्वेश्चन का ये सेकंड पार्ट है, क्वेश्चन का क्या है ये सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट कि बिहार के प्रमुख मौसम कौन से हैं। तो आपको पता है कि मौसम को तीन भागों में बांट दीजिए। एक है आपका ग्रीष्म ऋतु, मार्च से लेकर के मध्य जून तक, मार्च से लेकर के मध्य जून तक समझो आपका। उसके बाद वर्षा ऋतु, मध्य जून से लेकर के मध्य अक्टूबर तक। उसके बाद शीत ऋतु है, मध्य अक्टूबर से लेकर फरवरी तक। हर ऋतु के बारे में आप लिख दीजिएगा कि ग्रीष्म ऋतु में तापमान कहाँ पे ज्यादा होता है, कहाँ पे कम होता है। ग्रीष्म ऋतु में आपका लू चलती है तो आपका तापमान ज्यादा हो जाता है, गर्मी बढ़ जाती है, इन सब के बारे में लिख देना है, ठीक है। उसके बाद वर्षा ऋतु में आपका बता देना है आपका कि जून के मध्य मध्य जून के बाद बिहार में वर्षा ऋतु का प्रारंभ होता है। वर्षा ऋतु में पूरब से पश्चिम की तरफ सामान्यतः वर्षा कम होती जाती है, ठीक है। वर्षा कहाँ ज्यादा होती है, कहाँ पे कम होती है, वर्षा का वितरण कैसा है, ये लिख दीजिएगा। और उसके बाद शीत ऋतु में आ जाइएगा कि मध्य अक्टूबर के बाद से लेकर फरवरी तक का जो महीना है वह बिहार में शीत ऋतु का महीना है, जैसे अभी आपका।
अभी शीत ऋतु चल रही है तो शीत ऋतु में तापमान कितना हो जाता है, सबसे कम तापमान कितना कहाँ होता है। शीत ऋतु में आपका कड़ाके की ठंड पड़ती है, आपका शीतलहर चलने लगती है। शीत ऋतु में अगर वर्षा होती है उस वर्षा को भी लिख देना आप लोग, उस वर्षा के बारे में भी लिख देना। यानी कि तीन ऋतु है तो तीन पैराग्राफ, समझिए तीन ऋतु है तो तीन पैराग्राफ, और तीन पैराग्राफ में क्या करना है आपको, हर ऋतु के बारे में पांच लाइन छह लाइन पांच लाइन छह लाइन लिखते हुए चले जाना, क्या करते हुए लिखते हुए चले जाना है, ठीक है। तो इतना लिख दोगे तो आप क्वेश्चन का सेकेंड पार्ट हो जाएगा, इतना अगर आप लिख दोगे तो क्वेश्चन का सेकेंड पार्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन का थर्ड पार्ट क्या है, ग्रीष्म ऋतु तथा कृषि। आप दिखा देंगे कि बिहार में जब समर सीजन होता है, समझिए समर सीजन होता है तो समर सीजन में आपका किस प्रकार की कृषि की जाती है, ठीक है, समर सीजन में किस प्रकार की कृषि की जाती है अब दिखा दीजिएगा कि बिहार में जब मानसून का आगमन होता है तो मानसून के आगमन के साथ ही धान की खेती की जाती है। मानसून के आगमन के साथ ही आपका धान की कृषि की जाती है और जिन जिन फसलों का उत्पादन होता है उसको लिख दीजिएगा। उसके बाद आपका वर्षा ऋतु है, रेनी सीजन, रेनी सीजन है, रेनी सीजन, रेनी सीजन की अगर हम बातें करें तो रेनी सीजन को भी जोड़ दीजिएगा एग्रीकल्चर से, ठीक है, कि भारत बिहार की जो कृषि है, बिहार में जो कृषि है, कृषि वर्षा पर आधारित है, कृषि वर्षा पर आधारित है। चूंकि वर्षा के वितरण में अंतर होता है, यही कारण है कि बिहार के अलग अलग प्रदेशों में अलग अलग फसल का उत्पादन किया जाता है। यदि वर्षा का अभाव होता है, जल का अभाव हो जाता है तो फसलें बर्बाद हो जाती हैं, सूखा पड़ जाता है, फसलें बर्बाद हो जाती हैं, सिंचाई का सहारा लिया जाता है। उसके बाद फिर डिस्कस करना है आपको विंटर सीजन, फिर आपको डिस्कस करना विंटर सीजन और विंटर सीजन तथा एग्रीकल्चर। शीत ऋतु है तो शीत ऋतु में तापमान कम हो जाता है, ठीक है, वर्षा शीत ऋतु में भी आपका वर्षा अपेक्षाकृत कम होती है, तो सामान्यतः वैसी फसलों का उत्पादन किया जाता है जिनके लिए कम तापमान तथा कम वर्षा की आवश्यकता होती है। मुख्यतः जो फसल होगी आपका शीत ऋतु में रबी की फसल होती है, गेहूं की फसल का उत्पादन किया जाता है। तो इसको आप लिख देंगे और इस प्रकार दिखा देंगे कि ग्रीष्म ऋतु, शीत ऋतु और वर्षा ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, शीत ऋतु और वर्षा ऋतु कैसे बिहार में कृषि को प्रभावित करता है, कैसे बिहार में कृषि को प्रभावित करता है। तो यहां पे क्वेश्चन का तीसरा पार्ट कंप्लीट हो जाएगा।
यहां पे क्वेश्चन का तीसरा पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद समझिए, इसके बाद देखें आपका तो क्वेश्चन का अगला पार्ट, बिहार के कृषि जलवायु क्षेत्र, एक और पार्ट पूछा हुआ है, देख रहे हो, यही बिहार की एग्जाम की विशेषता है, समझो यही बिहार की एग्जाम की विशेषता है। आप लोग देखिए एक क्वेश्चन में चार चार पार्ट पूछा हुआ है, चार चार पार्ट पूछा हुआ है, याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछा कि बिहार के कृषि जलवायु क्षेत्र का वर्गीकरण, बिहार के कृषि जलवायु क्षेत्र का क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन या इसका वर्गीकरण। तो बताओ अगर क्लासिफिकेशन किया जाए तो क्लासिफिकेशन का बेस क्या होगा, क्लासिफिकेशन का बेस क्या होगा या क्लासिफिकेशन का आधार क्या होगा? तो आप बताइए, अगर हम कृषि जलवायु प्रदेश का वर्गीकरण करेंगे तो क्लासिफिकेशन का बेस या आधार क्या होगा? ठीक है, तो पहला बेस होगा वर्षा का वितरण, अलग अलग प्रदेशों में वर्षा का वितरण। दूसरा है आपका कि मिट्टी की विशेषताएं, मृदा की विशेषताएं, अलग अलग प्रदेश में मृदा की विशेषताएं अलग अलग हैं, तो मृदा की विशेषताएं। उसके बाद तापमान, टेम्परेचर, अलग अलग प्रदेश में तापमान अलग अलग होता है तो तापमान हो जाएगा। उसके बाद क्षेत्र, रीजन, अलग अलग जो प्रदेश है इस अलग अलग प्रदेश की अपनी चट्टानी विशेषताएं भी अलग अलग होती हैं, समझिए, अलग अलग प्रदेश की चट्टानी विशेषताएं भी अलग अलग होती हैं। आप सारे बच्चे जवाब दीजिए, चट्टानी विशेषता अगर अलग अलग होगा तो एक ही फसल का उत्पादन होगा या अलग अलग फसल का उत्पादन होगा? जवाब दीजिए, एक ही फसल का उत्पादन होगा या अलग अलग फसल का उत्पादन होगा? अलग अलग फसल का उत्पादन, याद रखिएगा, अलग अलग फसल का उत्पादन। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमने बेस बता दिया, हमने ये बता दिया, बेस बता दिया कि किस प्रकार के फसल का आपका उत्पादन हो रहा है। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, हम बिहार को अलग अलग प्रदेश में बांट दें, बिहार को कृषि जलवायु प्रदेश में बांट दें। तो एक है आपका उत्तर पश्चिमी क्षेत्र, नॉर्थ वेस्ट रीजन, उत्तर पश्चिमी क्षेत्र। दूसरा है उत्तर पूर्व क्षेत्र, north east region, north east region. तीसरा है दक्षिणी phase, southern phase, southern phase या दक्षिणी रीजन। इसको दो भागों में बांटा गया है, एक है आपका दक्षिणी पश्चिमी मैदान, साउथ वेस्ट प्लेन, और एक है आपका साउदर्न प्लेटू, दक्षिण का पठार। आपको देखना है कि इसके अंदर, इसके बारे में लिखना है, आपको देखना है कि कौन से आपका फसल का उत्पादन किया जाता है, इसके अंदर कौन से जिले आते हैं, इसके बारे में आपको राइट डाउन करना है, इसके बारे में आपको लिखना है।
ठीक है, तो देखिए पहला है उत्तर पश्चिम फेज। इसके अंतर्गत तेरह जिले हैं, बेतिया है, मोतिहारी है, गोपालगंज है, सिवान है, वैशाली है, शिवहर है, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, सीतामढ़ी, मधुबनी है, ठीक है, दरभंगा, पश्चिमी चंपारण और पूर्वी चंपारण। इस फेज में 1040 से आप समझो 1450 मिलीमीटर तक वर्षा होती है। ठीक है, यहाँ की जो मिट्टी है दोमट तथा चिकनी मिट्टी है। इस फेज का शुद्ध सिंचित क्षेत्र बाईस सौ इक्यासी हेक्टेयर और सकल सिंचित क्षेत्र जो है बत्तीस सौ साठ हेक्टेयर है। ठीक है, इसके अलावा फेज टू में आ जाइए, नौ जिले हैं, पूर्णिया, कटिहार, सहरसा, मधेपुरा, अररिया, किशनगंज, सुपौल, खगड़िया और बेगूसराय है। इसमें सबसे 1200 से 1700 मिलीमीटर तक वर्षा होती है। आपका यहाँ की जो मिट्टी दोमट है और चिकनी है, आप यहाँ पे शुद्ध सिंचित जो क्षेत्र है ग्यारह सौ सैंतालीस हेक्टेयर और सकल सिंचित जो क्षेत्र है वो 1677 हेक्टेयर है। याद कीजिए, जब हमने कृषि प्रदेश को बांटा था, समझिए, जब हमने कृषि प्रदेश को बांटा था तो कृषि प्रदेश को हमने किस आधार पे बांटा था? वर्षा के आधार पे बांटा था, क्षेत्र के आधार पर बांटा था, समझो आपका क्षेत्र के आधार पर बांटा था, हमने इसको तापमान के आधार पर बांटा था, हमने इसको मृदा की विशेषता के आधार पर बांटा था। तो वो अलग-अलग प्रदेश यहाँ पे आपको दिख रहा हो, दिख रहा है आप लोगों को अलग-अलग प्रदेश, अलग-अलग आपका अलग-अलग प्रदेश और अलग-अलग जिले आप लोगों को दिख रहे होंगे आपका। ठीक है, इसके बाद है, इसके बाद है दक्षिणी फेज। इस दक्षिणी फेज को मैंने बोला था कि दो भागों में बांटा गया है इसको। ठीक है, एक है आपका दक्षिण पश्चिम का मैदान, दक्षिण पश्चिम का मैदान, और एक है दक्षिण का पठार। दो भाग में इसको बांटा गया था, दक्षिण का पठार है। ठीक है, तो इसको भी देख लीजिए, दक्षिण पश्चिम का मैदान गया हो गया, नवादा हो गया, औरंगाबाद, जहानाबाद, ठीक है, अरवल, पटना हो गया, नालंदा, रोहतास, भोजपुर, बक्सर। ठीक है, दक्षिण का पठार आपका बांका हो गया, जमुई हो गया, कैमूर, भभुआ का इलाका, लखीमसराय, शेखपुरा हो गया। इस फेज में कह रहा है कि 900 से 1300 मिलीमीटर वर्षा, 900 से 1300 मिलीमीटर यहां पर वर्षा हो रही। ठीक है, औसत वर्षा लगभग 1102 है। इस फेज की मिट्टी जो है वो बलुई है, दोमट भी है, चिकनी दोमट है, दोमट और चिकनी है। इस फेज में सिंचित क्षेत्र आपका 241 हेक्टेयर आपका 2410 है तथा सब संपूर्ण 3408 हेक्टेयर है। तो ये लिखना पड़ेगा, ये लिखना पड़ेगा। अगर आप लिखेंगे तो जाकर के क्या होगा, आपको नंबर मिलेगा। तो आप समझ सकते कितना बड़ा क्वेश्चन है। इतना लिखने के बाद क्या होगा, आपका आंसर कंप्लीट होगा और लास्ट में आपको निष्कर्ष लिखना होगा। लास्ट में आपको क्या लिखना होगा, आपका निष्कर्ष लिखना होगा। ठीक है, क्या बोलेंगे, इस प्रकार यह स्पष्ट है कि बिहार की जलवायु जो कि उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है, कई कारकों के द्वारा प्रभावित होती है। बिहार जो कि एक उपजाऊ मैदानी प्रदेश है, इसे कृषि जलवायु प्रदेश के आधार पर, अन्य विशेषताओं के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है, जहां पर विभिन्न प्रकार के कृषि कार्य किए जाते हैं। अब देखो कितना बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसीलिए कहा जाता है कि बिहार प्रबुद्ध लोगों का, बिहार जो है आपका, वो बिहार का एग्जाम ही बिल्कुल अलग है, बिहार का एग्जाम ही बच्चे बिल्कुल अलग है। ये 38 मार्क्स का क्वेश्चन है, 38 नंबर का क्वेश्चन है, 38 मार्क्स का क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, देखो ये भी एक लॉन्ग क्वेश्चन है। भारत की मानसून प्रणाली, इसके स्वभाव, प्रकार, जलवायु परिवर्तन, वितरण, पूर्वी और पश्चिमी जेट स्ट्रीम, व्यवहार्यता का वर्णन कीजिए, का वर्णन कीजिए। ये भी आपका 38 मार्क्स, समझिए ये भी क्या है, 38 मार्क्स का क्वेश्चन। इसको भी एक लंबे आपका, ये भी 38 मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको भी तोड़ो जला। पहला क्या है क्वेश्चन का पहला पार्ट, मानसून प्रणाली। चलो क्वेश्चन का पहला पार्ट हो गया मानसून प्रणाली, मानसून सिस्टम हो गया आपका, ठीक है। क्वेश्चन का दूसरा पार्ट हो गया स्वभाव, सेकेंड पार्ट। तीसरा पार्ट हो गया इसका प्रकार। देखिए अगला है जलवायु परिवर्तन, चौथा पार्ट जलवायु परिवर्तन और वितरण समानार्थी शब्द, पूर्वी एवं पश्चिमी जेट स्ट्रीम, ये पांचवा पार्ट हो गया। और एक हो गया व्यवहार्यता, फिजिबिलिटी, ये हो गया छठा पार्ट। सोचो छह पार्ट में क्वेश्चन बटा हुआ, कल्पना कीजिए छह पार्ट में ये क्वेश्चन क्या है आपका बटा हुआ है। और छह पार्ट में क्वेश्चन अगर बटा हुआ है तो आप समझ सकते हो कि कितना लंबा इसका आंसर लिखना होगा। इसका आंसर बड़ा आंसर लिखना होगा, छोटे आंसर से काम नहीं चलने वाला, छोटे आंसर से काम नहीं चलने वाला, ये बड़ा क्वेश्चन है आप, ठीक है। आप जिन बच्चों ने क्लास किया होगा, जिन बच्चों ने क्लास किया होगा, जब मैं आपको प्री और मेन साथ में पढ़ा रहा था क्लास में, और जब मैं आपको कि कुछ टॉपिक मैंने प्री और मेन साथ साथ पढ़ाए थे, याद कीजिएगा, भारत का भौतिक विभाजन, भारत की जलवायु, भारत की मृदा, भारत की वनस्पति, इन टॉपिक को मैंने प्री और मेन साथ साथ पढ़ाए थे। तो वहां पे मैंने इन सब चीजों का डिस्कशन किया हुआ था, ठीक है। तो थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं।
तो सबसे पहले आपको लिखना है मानसून सिस्टम के बारे में। ठीक है, सबसे पहले आपको लिखना है मानसून सिस्टम के बारे में। आपका याद रखिए कि मानसून सिस्टम क्या होता है। लिखिए जरा इसमें भारत के मानसून के बारे में, इसमें आपको लिखना होगा भारत के मानसून के बारे में। भारत का मानसून सिस्टम क्या है, भारत का मानसून सिस्टम क्या है, इसको आपको लिखना होगा, इसको आपको लिखना होगा, इसको आपको बताना होगा आपका। ठीक है, इसको आपको बताना होगा। आर्यभाषा में आपको बताना होगा कि मानसून, उस टॉपिक में पीटी और मेंस एक साथ पढ़ाता हूं, याद रखिए उस टॉपिक को मैं फाउंडेशन में पढ़ाता हूं पीटी और मेंस एक साथ। जैसे भारत का मानसून हो गया, भारत की जलवायु हो गई, भारत का भौतिक विभाजन हो गया, भारत की चट्टानी संरचना हो गई, भारत की मृदा हो गई, भारत की वनस्पतियां हो गई, इसको मैं प्री और मेंस साथ साथ पढ़ाता हूं। ठीक है, अब थोड़ा देखो तो भारत के मानसून के बारे में आपको लिखना है, आपको लिखना है कि मानसून जो कि एक मौसमी पवन का उदाहरण है, ठीक है, भारत के मानसून को व्यापक स्तर पर प्रभावित करती है। भारतीय जलवायु के ऊपर मानसूनी पवनों का व्यापक प्रभाव है। इन्हीं पवनों के कारण भारत में मानसूनी वर्षा होती है, भारत में मानसूनी वर्षा होती है। उसके बाद बोलेंगे कि भारत के जो मानसून की उत्पत्ति है, इसकी उत्पत्ति से संबंधित कई कारक बताए गए, जिसमें सबसे सामान्य कारक तापीय सिद्धांत है। उसके बाद बता देंगे कि तापमान में अंतर के कारण, तापमान में अंतर के कारण ग्रीष्म ऋतु में तापमान में अंतर के कारण हिंद महासागर से भारतीय उपमहाद्वीप की तरफ प्रेशर ग्रेडियंट दाब प्रवणता का विकास होता है, जिसके कारण हिंद महासागर से पवनें भारतीय उपमहाद्वीप की तरफ प्रवाहित होती है। भारतीय उपमहाद्वीप की तरफ प्रवाहित होती है। चूंकि ये पवनें हिंद महासागर से पैदा होती हैं, इसी कारणवश ये पवनें आर्द्र पवनों का उदाहरण है तथा जब ये भारतीय उपमहाद्वीप में प्रवेश करती हैं तो वर्षा कराती है। ठीक है, इसके बारे में तो पूरा का पूरा मानसून सिस्टम। फिर उसके बाद शीत ऋतु में, देखिए शीत ऋतु में आपका उल्टा कर देना है। अभी मैंने कुछ टाइम पहले बताया था, शीत ऋतु में क्या कर देना है आपको, उल्टा कर देना है और भारत के मानसून सिस्टम को आपको समझा देना। समझा ले जाएंगे, जवाब दीजिए, भारत के मानसून सिस्टम को समझा ले जाएंगे। इसके बाद समझो क्या करना है, इसके बाद क्या करना है आपको, नेचर ऑफ मानसून क्वेश्चन का दूसरा पार्ट समझिए, क्वेश्चन का दूसरा part nature of monsoon, monsoon के स्वभाव के बारे में आपको लिखना है। नेचर ऑफ मानसून या मानसून के स्वभाव के बारे में लिखना है। इसमें दिखाना है ऑनसेट ऑफ मानसून, भारतीय मानसून का आगमन।
दिखाना है इसमें आपको भारतीय मानसून का आगमन, का आगमन ये दिखा देना है कि भारतीय मानसून का आगमन दिखा देना है आपका जून में आपका, ठीक है, जून में। और यहाँ पे आपका दिखा देना है। उसके बाद दिखाना है कि भारत में, में कब और कैसे, कब और कैसे मानसूनी पवनें प्रवेश करती, मानसूनी पवनें प्रवेश करती, पवनें प्रवेश करती, दिखा देना है कि जून के फर्स्ट वीक में कहाँ पर। और यहाँ पे एक मैप भी बनाइएगा, यहाँ पे एक मैप डाल दीजिएगा जून के फर्स्ट सप्ताह में कहाँ पर आती हैं, जून के सेकंड सप्ताह में कहाँ पर आती हैं, थर्ड सप्ताह में कहाँ पर आती हैं, ठीक है, अगस्त के फर्स्ट वीक में भारत में कहाँ तक जाती हैं, उसके बाद सेकेंड वीक में कहाँ तक जाती हैं, और कब तक भारत के पूरे के पूरे इंडिया में मानसूनी पवनों का प्रभाव हो जाता है, ठीक है, मानसूनी पवनों का प्रभाव हो जाता है, उसको आपको दिखा देना। उसके बाद दिखाना है tropical cyclone and rain bearing system, ठीक है, मानसून द्वारा वर्षा दिखा देना है आपको। दूसरे स्वभाव में दिखा देना है कि मानसून के द्वारा वर्षा, वर्षा आपका कहीं पर ज्यादा, वर्षा कहीं पर ज्यादा, वर्षा कहीं पर कम, कहीं पर कम, ये दिखा देना है। इस वर्षा में दिखा देना है अल नीनो, ठीक है, अल नीनो के द्वारा वर्षा पर प्रभाव दिखा देना है, वर्षा पर प्रभाव दिखा देना है कि कैसे अल नीनो भारत के द्वारा होने वाली जो वर, भारत में मानसून के द्वारा होने वाली जो वर्षा है उस वर्षा को कैसे कम कर देता है, लालीना का प्रभाव दिखा देना है। उसके बाद दिखा देना है भारतीय मा-, सॉरी, उसके बाद दिखा देना है कि मानसून, मानसून के द्वारा वर्षा का वितरण दिखा देना है, वर्षा का वितरण दिखा देना है। उसके बाद दिखा देना अधिक वर्षा वाले प्रदेश, अधिक वर्षा वाले प्रदेश, मध्यम वर्षा वाले प्रदेश और कम वर्षा वाले प्रदेश, ये दिखा देना है, ठीक है। उसके बाद दिखा देना है आपका, ठीक है, उसके बाद दिखा देना है ब्रेक इन इंडियन मानसून, ठीक है, मानसून में अंतराल, मानसून में अंतराल, ये दिखा देना है आपको। मानसून में अंतराल, मानसून में जो अंतराल होता है वो स्थानीय विशेषताओं के कारण, पहला दिखा देना है, स्थानीय विशेषता के कारण अंतराल होता है, ठीक है। उसके बाद दिखा देना कि मानसून में जो अंतराल होता है वायुदाब पेटियों की शिफ्टिंग, वायुदाब पेटियों की शिफ्टिंग के कारण, वायुमंडलीय परिसंचरण के कमजोर होने के कारण, वायुमंडलीय जो परिसंचरण है उसके कमजोर होने के कारण। अभी कुछ टाइम पहले मैंने आपको बताया था, अभी कुछ टाइम पहले मैंने आपको बताया था कि मानसून में अंतराल किसे कहते हैं, याद है आपको? अभी कुछ टाइम पहले मैंने बताया था कि मानसून में अंतराल किसे कहते हैं, ठीक है। तो वही आपको लिख देना है, उसमें बता देना है कि मानसून में अंतराल स्थानीय विशेषता के कारण होती है, वायुमंडलीय परिसंचरण में अंतर के कारण होती है, तापमान और दाब की दशाओं में परिवर्तन के कारण होती है, हवाओं के कमजोर होने के कारण होती है, आपका उसी को लिखना है, ठीक है। मैंने बोला कि कुछ टॉपिक में प्री और मेंस दोनों को कंबाइन करके पढ़ाता हूं, तो ये टॉपिक मैंने प्री और मेंस को कंबाइन करके पढ़ाया था और हर बार मैं ऐसा करता हूं और करता रहूंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये जब लिख दे, इतना लिख देंगे तो क्वेश्चन का सेकेंड पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। इतना जब आप लोग लिख देंगे तो क्वेश्चन का सेकेंड पार्ट क्या होगा, कंप्लीट हो जाएगा। इससे हम आगे बढ़ते हैं, इससे हम आगे बढ़ते हैं। उसके बाद पूछा हुआ कि मानसून के प्रकार, टाइप्स ऑफ मानसून, मानसून के प्रकार। तो मानसून को दो प्रकार में बांट देंगे, मानसून को दो प्रकार में बांट देंगे। एक होगा आपका समर मानसून, एक होगा समर मानसून और एक होगा विंटर मानसून। विंटर मानसून, तो समर मानसून के बारे में लिख दीजिएगा, विंटर मानसून के बारे में लिख दीजिएगा, ठीक है। समर मानसून पहले आप फिगर बना लेंगे, ग्रीष्मकालीन मानसून आप फिगर बना लीजिएगा, अगर पूरा फिगर नहीं बना सकते तो कोई इशू नहीं है। ग्रीष्मकालीन मानसून यहाँ पे दिखा, अभी कुछ टाइम पहले मैंने डिस्कस किया था। यहाँ पे समर सीजन दिखा दीजिए, यहाँ पे टेम्परेचर आपका ज़्यादा हो गया, प्रेशर कम हो जाएगा। ये इंडियन ओशन है, ये इंडियन ओशन है, ठीक है। यहाँ पे टेम्परेचर आपका कम होगा और प्रेशर आपका ज़्यादा होगा। इस प्रकार दाब प्रवणता विकसित होगी, तो पवनें आपका भारत की तरफ प्रवाहित होना शुरू करेंगे, पवनें भारत की तरफ प्रवाहित होना शुरू करेंगे। ऐसे बना के आप दिखा दें। अभी कुछ टाइम पहले मैंने आपको डिस्कस किया, कुछ टाइम पहले मैंने आपको डिस्कस किया था ग्रीष्मकालीन मानसून के बारे में, याद है? अभी कुछ टाइम पहले डिस्कस किया था मैंने ग्रीष्म मानसून, ग्रीष्मकालीन मानसून के बारे में। उसी को लिख देना है, ग्रीष्म ऋतु में, लैंड और जल और स्थल के अलग अलग गर्म होने की प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप भारतीय उपमहाद्वीप पर जहां पर अत्यधिक तापमान के कारण निम्न वायुदाब की दशाएं विकसित होती है, वहीं पर हिंद महासागर में कम तापमान के कारण उच्च वायुदाब की दशाएं विकसित होती है। इस प्रकार हिंद महासागर से भारतीय उपमहाद्वीप की तरफ दाब प्रवणता विकसित होती है और हिंद महासागर से पवनें भारतीय उपमहाद्वीप की तरफ प्रवाहित होती चली जाती है, ठीक है, प्रवाहित होती चली जाती हैं। आपका इन्हें ग्रीष्मकालीन मानसून या दक्षिणी पश्चिमी मानसून के नाम से जाना जाता है। ठीक है, आप फिगर बना दीजिएगा, फिगर बना करके आप प्रॉपर तरीके से लिख दीजिए। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, शीतकालीन मानसून दिखा देना है, शीतकालीन मानसून दिखा देना है, विंटर मानसून दिखा देना है, शीतकालीन मानसून या विंटर मानसून दिखा देना है। मानसून में, विंटर मानसून में भी आपको क्या करना है, फिगर बना लेना है। देखो जहां पे आप फिगर बना सकते हो आप फिगर जरूर बनाइएगा, जहां भी आप फिगर बना सकते हैं फिगर जरूर बनाइएगा। विंटर सीजन यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है, यहाँ पे टेम्परेचर कम हो जाएगा, प्रेशर ज्यादा हो जाएगा, और यहाँ पे टेम्परेचर ज्यादा, प्रेशर कम हो जाएगा। तो जो प्रेशर ग्रेडियंट आप, अब प्रेशर ग्रेडियंट आपका इंडियन सब कॉन्टिनेंट से इंडियन ओशन की तरफ हो जाएगी। अब पवनें जो होंगी, अब पवनें जो होंगी, ये पवनें अब भारत से हिंद महासागर की तरफ प्रवाहित होंगी, ऐसे बना देंगे। इसी में दिखा देंगे कुछ पवनें बंगाल की खाड़ी में प्रवेश करेंगी, कुछ पवनें जब बंगाल की खाड़ी में प्रवेश करेंगी तो ये पवनें क्या करेंगी, यहाँ से ह्यूमिडिटी ले लेंगी, यहाँ से ह्यूमिडिटी या आर्द्रता ले लेंगी और आकर के यहाँ पे ये कोरोमंडल तट से टकरा जाएंगी। ठीक है, कोरोमंडल तट से यहाँ पे टकराएंगी और कोरोमंडल तट से टकराएंगी तो यहाँ पे शीत काल में, में शीतकालीन मानसून के द्वारा वर्षा हो जाती है, शीतकालीन मानसून द्वारा वर्षा, मानसून द्वारा वर्षा। ठीक है, ये दिखा देंगे आप लोग, इतना दिखा देंगे तो क्वेश्चन का ये वाला पार्ट पूरा हो जाएगा। याद रखिए क्वेश्चन का ये वाला जो पार्ट है, क्वेश्चन का ये पार्ट पूरा हो जाएगा। इससे आगे बढ़ते हैं आपका, ठीक है, इससे आगे बढ़ आपके डिस्कस करते हैं। इससे आगे डिस्कस करेंगे तो क्वेश्चन का अगला पार्ट, क्वेश्चन का अगला पार्ट कह रहा है कि भारत के मानसून पर पश्चिमी जेट स्ट्रीम और पूर्वी जेट स्ट्रीम की आपका पश्चिमी जेट स्ट्रीम और पूर्वी जेट स्ट्रीम के प्रभाव की चर्चा करें। समझिए आपका क्वेश्चन का अगला पार्ट क्या है। क्वेश्चन का अगला पार्ट है मानसून, क्वेश्चन का अगला पार्ट मानसून है। इस मानसून पर हमें डिस्कस कर रहा है, आपसे पूछ रहा है वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम, पश्चिमी जेट स्ट्रीम, पश्चिमी jet stream, westerly jet stream की बातें कर रहा है और ईस्टर्ली, ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम या पूर्वी जेट स्ट्रीम के प्रभाव की बातें कर रहा है। एक बार हमें क्या करना होगा, एक बार हमें क्या करना होगा, पश्चिमी जेट स्ट्रीम का प्रभाव दिखाना होगा और एक बार हमें दिख-, दिखाना होगा पूर्वी जेट स्ट्रीम का प्रभाव। समझिए, तो पश्चिमी जेट स्ट्रीम के प्रभाव की अगर हम बातें करें तो चलो विंटर में चलते हैं। विंटर में, विंटर की बातें करें तो विंटर में क्या होता है, जो वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम है, समझिएगा, जो वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम है, जो पश्चिमी जेट स्ट्रीम है, पहली बात इस पश्चिमी जेट स्ट्रीम की ऊंचाई कम हो जाती है, ऊंचाई कम हो जाती है, ये निम्न अक्षांशों पर आ जाती है, निम्न अक्षांशों की तरफ, निम्न अक्षांशों की तरफ स्थानांतरित हो जाती है, शिफ्ट हो जाती है, और ये आपका लगभग समझिएगा की तरफ स्थानांतरित, और ये लगभग आपका 25 से आपका ये 25 से या 20 से 35 डिग्री अक्षांश तक आ जाती है, 25 से 35 डिग्री अक्षांश तक आ जाती है। जब ये गर्मी का मौसम होता है, देखो गर्मी का मौसम जब ये हो, आप सॉरी, जब ये सर्दी का मौसम होता है तो सर्दी के मौसम में फिगर को आप देखेंगे जरा, फिगर को आप देखेंगे, ये जेट स्ट्रीम है, ये पश्चिमी जेट स्ट्रीम है, समझिए ये पश्चिमी जेट स्ट्रीम है, ये इसकी ऊंचाई कम हो चुकी है, ऊंचाई इसकी कम हो चुकी है, ये निम्न अक्षांशों की तरफ स्थानांतरित हो चुकी है और ये पश्चिम से पूरब की तरफ चलती है। तो जब ये आगे बढ़ेगी, समझिए ये मान लो यहाँ पे आगे बढ़ेगी तो भारत में हिमालय बैठा हुआ है, हिमालय बैठा हुआ है, तिब्बत का पठार बैठा हुआ है, तो हिमालय और तिब्बत का पठार बैठा हुआ, तो जब ये जेट स्ट्रीम आगे बढ़ती है तो हिमालय और तिब्बत के पठार से टकरा जाती है। तो हिमालय और तिब्बत के पठार से जब ये टकरा जाएगी तो एक भाग इसका हिमालय और तिब्बत के पठार के उत्तर में चला जाता है, और एक भाग इसका हिमालय और दक्षिण आपको तिब्बत के पठार के दक्षिण में आ जाता है। तो जैसे ही दक्षिण में आता है तो इसका दक्षिण वाला भाग ये इंडिया के ऊपर, भारत के ऊपर स्थापित हो जाता है। समझिए, इंडिया के ऊपर स्थापित हो जाता है, भारत के ऊपर स्थापित हो जाता है, जिसके कारण यहाँ पे हाई, जिसके कारण इस रीजन में, समझेंगे, जिसके कारण भारतीय उपमहाद्वीप के ऊपर हाई प्रेशर बन जाता है और हाई प्रेशर बन जाता है आपका, इससे आपका हिंद महासागर की तरफ पवनें प्रवाहित होने लगती हैं। इसी को हम बोल देते हैं आपका शीतकालीन मानसून। इसी को कह दिया जाता है आपका शीतकालीन मानसून। समझिए, शीतकालीन मानसून कह दिया जाता है। ये स्पेशली शीत ऋतु में होता है, ध्यान सुनिए, ये स्पेशली होता है आपका शीत ऋतु में। यह कंडीशन कभी ग्रीष्म ऋतु में नहीं होती, याद रखिएगा, ये कंडीशन कभी ग्रीष्म ऋतु में नहीं होती है, ये कंडीशन आपका हमेशा शीत ऋतु में होती है। जैसे ही ग्रीष्म ऋतु होगी, समझिएगा, जैसे ही विंटर्स आपका समर सीजन आएगा, जैसे ही समर सीजन आएगा, ग्रीष्म ऋतु आएगा, इस ग्रीष्म ऋतु में जो पश्चिमी जेट स्ट्रीम है इसकी ऊंचाई बढ़ जाती है। अब ये उच्च अक्षांशों की तरफ चली जाती है, ठीक है, ये उच्च अक्षांशों की तरफ आपका चली जाती है। तो अगर ये उच्च अक्षांशों की तरफ चली जाती है तो भारत से ये भारत के उत्तर में शिफ्ट हो जाती है। याद रखना आपका, ये भारत के उत्तर में शिफ्ट हो जाती है। तो अगर ये भारत के उत्तर में शिफ्ट हो जाती है तो बड़ी सिंपल सी बात है, भारत इस पछुआ जेट स्ट्रीम से मुक्त हो जाता है। भारत इस पछुआ जेट स्ट्रीम से क्या हो जाता है, मुक्त हो जाता है। आसानी से भारत में निम्न वायुदाब की दशाएं बनती है और हिंद महासागर से पवनों को आकर्षित कर लेता है। ठीक है, याद रखिएगा, ये पश्चिमी जेट स्ट्रीम तथा भारतीय मानसून है। ये भी क्लास में आपको पढ़ाया गया था जब मैं आप लोगों को प्री और मेंस का टॉपिक एक साथ डिस्कस कर रहा था, मानसून का टॉपिक। ठीक है, मानसून के टॉपिक में ये भी आपको पढ़ाया होगा मैंने क्लास में, अगर आप लोगों ने क्लास चाहे ऑनलाइन किया हो चाहे ऑफलाइन किया हो, क्योंकि मैं बार बार बोल रहा हूं कुछ टॉपिक में प्री और मेन साथ में पढ़ाता हूं। मानसून हो गया, भौतिक विभाजन हो गया, मृदा हो गया, वनस्पति आपका, ये आपका डिस्कस किया हुआ, ठीक है। उसके बाद हमें चर्चा करना है आपका पूर्वी जेट स्ट्रीम, पूर्वी जेट स्ट्रीम तथा भारतीय मानसून, इसकी चर्चा हमें करना है। तो पूर्वी जेट स्ट्रीम की बातें करेंगे तो ये समझो ये अस्थायी जेट स्ट्रीम है, समझिए ये अस्थायी जेट स्ट्रीम, अनस्टेबल है, ये स्थायी नहीं है, ये अस्थायी जेट स्ट्रीम का उदाहरण है। याद रखिएगा, ये अस्थायी जेट स्ट्रीम का उदाहरण होती है आपका। ये पैदा होती है समर सीजन, समझिए, ये पैदा होती है समर सीजन, ग्रीष्म ऋतु में पैदा होती है। ग्रीष्म ऋतु में स्पेशली जो मध्य एशिया है, तिब्बत का जो पठारी क्षेत्र है वो गर्म होता है। तिब्बत का जो पठारी प्रदेश है वो तिब्बत का पठारी प्रदेश एक हीट इंजन की तरह कार्य करता है। याद रखना, वो एक हीट इंजन की तरह कार्य करता है। इसी कारणवश उसका जो तापमान है वो आसपास के क्षेत्रों की तुलना में गर्म हो जाता है और वहां से हवाएं गर्म होकर ऊपर उठती हैं और जेट स्ट्रीम बनती। देखिए ये तिब्बत का क्षेत्र है, ये क्या है आपका, पहले फिगर को देख लो, ये अफ्रीका है, ठीक है, ये तिब्बत का पठार है, ये तिब्बत का पठार। यहां से हवा गर्म हुई, ये हवा गर्म हुई, समझिए, गर्म होकर ऊपर उठी, ध्यान सुनिएगा, गर्म होकर ऊपर उठी, ऊपर उठने के बाद समझिए, ऊपर उठने के बाद ये हवा ऊपर उठती है, ऊपर उठने के बाद ये गति करती है, तो ये हवा क्या करती, गति करती, समझिए, ये जेट स्ट्रीम गति करती है और आकर के आपका मस्करीन के पास, समझिए, यहां पर आकर के मस्करीन, मस्करीन के पास यहाँ पे क्या करती है, हाई प्रेशर का निर्माण कर देती है। मस्करीन के पास जो कि हिंद महासागर में है वो हाई प्रेशर का निर्माण कर देती है और इस प्रकार क्या होता है, मस्करीन के पास हाई प्रेशर बन जाता है, हाई प्रेशर बन जाता है, अर्थात हिंद महासागर में हाई प्रेशर बन जाता है। यही तो चाहिए, यही तो हमें चाहिए आपका। जी नहीं, जेट स्ट्रीम भूमध्य सागर से नहीं उठता है, भूमध्य सागर से शीतोष्ण कटिबंधी चक्रवात पैदा होती है और उस चक्रवात को पश्चिमी जेट स्ट्रीम आपका शीत ऋतु में भारत में लेकर के आता है। तो जेट स्ट्रीम नहीं, गलत मत बोलो बच्चे, गलत मत बोलो। हिंद महासागर में हाई प्रेशर बन जाता है और हिंद महासागर में जब हाई प्रेशर बन जाता है तो इसके कारण क्या होता है, तीव्रता के साथ, तीव्रता के साथ पवनें जो हैं वो भारत की तरफ गति करने लगती है। भारत की तरफ क्या होने लगती है, गति करने लगती है और भारत में आपका मजबूत पवनें पहुंचती हैं और भारत में वर्षा ज्यादा होती है। भारत में मजबूत पवनें पहुंचती हैं और भारत में आपका वर्षा ज्यादा होती है। याद रखिए, तो ये इसका प्रभाव हो गया। क्योंकि हम यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि हम यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर डिस्कस कर रहे हैं, टॉपिक जब होगा तो खूब डिटेल में चर्चा किया जाएगा। इसके बाद समझो आपका यहाँ पे टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन पूछा हुआ है भारतीय मानसून की व्यवहारिकता, फिजिबिलिटी ऑफ इंडियन मानसून।
भारतीय मानसून की फिजिबिलिटी क्या है आप अरे बात सुनिए, क्वेश्चन ये उठा कि फिजिबिलिटी का मतलब क्या होता है। फिजिबिलिटी का मतलब समझो किसी भी कार्य को करने में कितनी कठिनाई आ सकती है, किसी भी कार्य को करने में कितनी आसानी आ सकती है, किसी भी कार्य को करने में किस, कितनी कठिनाई आ सकती है, याद रखना उसको हम फिजिबिलिटी का नाम देते हैं। उसको हम किसका नाम दे देते हैं, उसको हम नाम दे देते हैं आपका फिजिबिलिटी का। याद रहेगा इतना। अब क्वेश्चन उठा कि ठीक है, मान लेते हैं वो फिजिबिलिटी, तो हमें आपका भारत के मानसून की फिजिबिलिटी लिखनी है। तो भारत के मानसून की आसानी, सरलता, भारत के मानसून की सरलता और भारत के मानसून की कठिनाई, भारत के मानसून की कठिनाई। सरलता बस एक है कि आपका सरलता क्या है, आसानी क्या है कि भारत में वर्षा होती है, भारत में वर्षा हो जाती है। देखिए भारत में क्या हो जाती है, वर्षा हो जाती है। और वर्षा जब भारत में होती है तो बड़ी सिंपल सी बात है, भारत में कई क्षेत्रों में आसानी से वर्षा प्राप्त हो जाती है, विभिन्न प्रकार की फसलों का उत्पादन किया जाता है। ठीक है, गर्मी के टाइम में आपका लैंड और वाटर हीट होता है, उसके हीट में अंतर होने के कारण दाब में अंतर होता है और पवनों का जन्म हो जाता है। इतना याद रखिएगा। क्वेश्चन ये उठा कि कठिनाई क्या है। भारत का जो मानसून है ना, भारत के मानसून को समझना बड़ा डिफिकल्ट टास्क है। याद रखो, भारत के मानसून को समझना बड़ा कठिन कार्य है, मानसून को समझना बड़ा डिफिकल्ट का टास्क है, बड़ा कठिन कार्य है। क्यों कठिन कार्य है? क्योंकि भारत का जो मानसून है, भारत का जो मानसून है किसी एक कार्य, एक फैक्टर से प्रभावित नहीं होता। भारत के मानसून को प्रभावित करने वाले कई फैक्टर हैं, प्रभावित करने वाले कई कारक हैं। जैसे भारत के मानसून पर समझो आपका एल नीनो का प्रभाव पड़ता है, एल नीनो का प्रभाव पड़ता है। भारत के मानसून पर लालीना, लालीना का प्रभाव पड़ता है। भारत के मानसून पर quasi biennial oscillation, quasi biennial oscillation का प्रभाव पड़ता है। भारत के मानसून पर इंडियन ओशन डाइपोल का प्रभाव पड़ता है, इंडियन ओशन डाइपोल का प्रभाव पड़ता है। ठीक है, भारत के मानसून पर आपका Julian, Julian Madden oscillation, Madden oscillation का प्रभाव पड़ता है। ठीक है, तो भारत के मानसून पे कई कारकों का प्रभाव पड़ता है। याद रखिएगा, भारत के मानसून पर कई कारकों का प्रभाव पड़ता है। कई कारकों के प्रभाव के कारण, ध्यान सुनिए, कई कारकों के प्रभाव के कारण क्या होता है, भारत के मानसून को समझना बड़ा कठिन हो गया है। इसीलिए कहा जाता है कि भारत का जो मानसून है, ये भारत का मानसून बड़ा सरप्राइजिंग विषय है।
भारत का जो मानसून है, ये भारत का मानसून बड़ा ही सरप्राइजिंग विषय है, भारत का मानसून बड़ा ही आश्चर्य का विषय है। इसके बारे में कोई सटीक जानकारी दे पाना बड़ा डिफिकल्ट टास्क है। कोई सटीक जानकारी दे पाना क्या है आपका, बड़ा ही डिफिकल्ट टास्क है। तो इसके बारे में लिख करके आप अपना आंसर पूरा करें। इतना लिख करके आप अपना आंसर क्या कर देंगे, पूरा कर देंगे। इसके बाद चाहें तो लास्ट में एक कंक्लूजन लिख सकते हैं, चाहें तो लास्ट में एक कंक्लूजन लिख सकते हैं, लास्ट में एक आप निष्कर्ष लिख सकते हैं, कंक्लूजन लिख सकते हैं। लास्ट में अगर कंक्लूजन या निष्कर्ष लिखना होगा तो क्या लिखेंगे आप लोग? चलिए मैं आपसे जानना चाहता हूं कि अगर कंक्लूजन या निष्कर्ष लिखना होगा तो क्या लिखेंगे? सीधा लिखेंगे इस प्रकार, सीधा लिखेंगे इस प्रकार यह स्पष्ट होता है कि भारतीय मानसून, भारतीय मानसून जो कि कई कारकों के द्वारा प्रभावित होती है, एक आश्चर्य का विषय है। भारत के, भारत मानसून के द्वारा ही भारत की जलवायु प्रभावित होती है तथा भारत में आपका वर्षा होती है। यही कारण है कि भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग प्रकार की वर्षा होती है और अलग-अलग प्रकार की फसलों का उत्पादन होता है, जो कि देश के आर्थिक विकास में सहायक है। ठीक है, देश के आर्थिक विकास में क्या है आपके सहायक। इतना लिख करके आप अपना आंसर पूरा कर, इतना लिख करके आप अपना आंसर क्या कर देंगे, आपका पूरा कर देंगे। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है हमारा, लास्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है आपका सेक्शन थ्री का, ये क्वेश्चन है सेक्शन थ्री का, सेक्शन थ्री, सेक्शन थ्री में क्वेश्चन नंबर आठ ए, समझिए सेक्शन थ्री में है आपका क्वेश्चन नंबर आठ ए, इतना याद रखिएगा। ये जो क्वेश्चन है ये एनवायरमेंट का है, ये जो क्वेश्चन है आपका, ये क्वेश्चन आपका एनवायरमेंट का है या ये क्वेश्चन आपका पर्यावरण का है। एनवायरमेंट या पर्यावरण, पर्यावरण को तकनीकी के साथ जोड़ दिया है, एनवायरमेंट का क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को उसने क्या किया, तकनीकी के साथ समझो जोड़ दिया है, इतना याद रखिएगा। तो पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं आप लोग, पहले हम लोग क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि तकनीकी का दुरुपयोग एवं इसका गलत प्रयोग पर्यावरण के प्रदूषण की, पर्यावरण को प्रदूषण की तरफ ले जाता है एवं जलवायु परिवर्तन का कारण बनता है। उचित उदाहरण द्वारा विवेचना कीजिए कि किस प्रकार भारत के पर्यावरण के लिए तकनीकी का दुरुपयोग एक अभिशाप बन गया। तकनीकी का दुरुपयोग समझो एक अभिशाप बन गया है। अगर इसके मैं इंग्लिश की बातें करूं, इस क्वेश्चन के मैं इंग्लिश की बातें करूं तो मैं इंग्लिश में भी आपको सुना देता हूं।
इस क्वेश्चन के मैं इंग्लिश की बातें करूं तो आप देख सकते हैं, ठीक है, क्वेश्चन का इसका इंग्लिश आप देख सकते हैं। क्वेश्चन है आपका कि misuse of technology and its wrong application lead to the pollute the environment and cause climate change. Discuss with suitable example how misuse of technology has become a cur become a curse to the environment of India. ठीक है, ये हिंदी और इंग्लिश में आपका क्वेश्चन है। वो आते हैं जरा, ठीक है, आते, ये हमारा क्वेश्चन है, ये हमारा क्वेश्चन है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, ठीक है, हमें क्या करना होगा, सबसे पहले क्या करना होगा हमें, समझिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इसका एक इंट्रोडक्शन लिखना। सबसे पहले इसका एक इंट्रोडक्शन की लॉन्ग आंसर है। ये जो क्वेश्चन है 36 मार्क्स का है, याद रखिए ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन आपका 36 मार्क्स का, 36 नंबर का क्वेश्चन है, यानी कि ये भी एक लॉन्ग क्वेश्चन है, ये भी क्या है आपका, एक लॉन्ग आंसर है आपका, समझिए। तो अगर इसकी हम बातें करें, अगर हम इंट्रोडक्शन की बातें करें तो इंट्रोडक्शन में क्या कीजिएगा, आप दिखा दीजिएगा थोड़ा सा विकास में तकनीकी की भूमिका, तो आप दिखा दीजिएगा कि विकास में तकनीकी की भूमिका क्या है, तकनीकी की भूमिका, और ये भी दिखा दीजिएगा कि विकास के लिए, विकास के लिए तकनीकी क्यों आवश्यक है, विकास के लिए तकनीकी क्यों आवश्यक है। ज्यादा नहीं लिखना, समझिए, ज्यादा नहीं लिखना है, आराम से इस पे दिखा दीजिएगा, 50 से 60 शब्द लिख दीजिएगा, क्योंकि 36 मार्क्स का क्वेश्चन है, इतना लंबा इंट्रोडक्शन लिखा जा सकता है। ये 36 मार्क्स का क्वेश्चन है, तो याद रखिए इतना लंबा इंट्रोडक्शन लिखा जा सकता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं, आराम से इतना लंबा इंट्रोडक्शन आप लिख सकते हैं। आर्य भाषा में लिखिएगा कि आधुनिक विकास, सीधे लिखिएगा आधुनिक विकास में तकनीकी की महत्वपूर्ण भूमिका है। आधुनिक विकास का जो नींव है वह तकनीकी पर ही निर्भर करता है। जिन देशों में तकनीकी का बेहतर विकास हुआ है वे देश वैश्विक स्तर पर आर्थिक विकास के मामलों में आगे हैं। इसके विपरीत जिन देशों में तकनीकी का विकास अपेक्षाकृत कम हुआ है वे देश तकनीकी के मायने, वे देश आर्थिक विकास के मायनों में भी पिछड़े हुए हैं। आप इसका क्या कीजिएगा, एग्जाम्पल भी दे दीजिए।
इतना लिखने के बाद अब मेन क्वेश्चन पे आ जाए, याद रखो इतना लिखने के बाद क्या करना है आपको, मेन क्वेश्चन पे आ जाना। मेन क्वेश्चन क्या है? मेन क्वेश्चन क्या है कि तकनीकी का दुरुपयोग और गलत प्रयोग तथा पर्यावरण प्रदूषण, तथा पर्यावरण प्रदूषण, उसके बाद तकनीकी का गलत प्रयोग तथा जलवायु परिवर्तन। फिर पूछ रहा है कि भारत में क्या कीजिए, फिर पूछ रहा है कि भारत में क्या कीजिए, भारत में इसके एग्जाम्पल्स दीजिए, भारत में इसके एग्जाम्पल्स दीजिए और एग्जाम्पल देकर के क्या कीजिए, अपने आंसर को जस्टिफाई कीजिए। तो सीधे आप क्वेश्चन के डिमांड पर आ जाए। क्वेश्चन का डिमांड क्या है कि तकनीकी का दुरुपयोग, तकनीकी का दुरुपयोग एवं पर्यावरण प्रदूषण। हमें अब ये बताना है, अलग अलग डायमेंशन में जाकर के बताना है कि तकनीकी के दुरुपयोग के कारण, तकनीकी के दुरुपयोग के कारण कैसी कैसी समस्याएं पैदा हो रही हैं। ठीक है, तो सपोज कीजिए क्या कहते हैं, <clears throat> देखो तकनीकी के अधिक विकास के कारण, ध्यान समझिए, तकनीकी के अधिक विकास के कारण हम क्या कर रहे हैं, सागरों में जाकर के गहराई में खुदाई कर रहे हैं। तो सागर एक शांत प्रदेश होते हैं, तो वहां पे गहराई में जाकर खुदाई करेंगे तो वहां पे आपका ध्वनि प्रदूषण की समस्या होगी। मशीनों का हम ज्यादा उपयोग करेंगे तो मशीनों के ज्यादा उपयोग के कारण भी क्या होगा, ध्वनि प्रदूषण की समस्या पैदा होगी। ठीक है, वही लिखा हुआ है आपका। ठीक, इसके अलावा अगर हमारे पास टेक्नोलॉजी है, समझिए, अगर हमारे पास टेक्नोलॉजी है तो टेक्नोलॉजी का उपयोग करके हम प्राकृतिक संसाधनों का विदोहन कर सकते हैं। ठीक है, निर्वनीकरण कर सकते हैं। आपका अमेजन के जंगलों में जाकर के भी मशीनों की सहायता से पेड़ काटे जा सकते हैं, पेड़ काटे जा सकते हैं। तो हम प्राकृतिक संसाधनों का विदोहन करेंगे, प्राकृतिक संसाधनों का विदोहन करेंगे तो प्राकृतिक पर्यावरण में असंतुलन पैदा होगा, और प्राकृतिक पर्यावरण में अगर असंतुलन पैदा होगा तो यह भी प्राकृतिक आपका, यह भी पर्यावरण के निम्नीकरण, एनवायरमेंट के डिग्रेडेशन, निम्नीकरण तथा पर्यावरण के प्रदूषण का बहुत बड़ा कारण है। मशीनों के उपयोग के कारण, समझो तकनीकी के प्रयोग के कारण हमने मशीनों का निर्माण किया, तकनीकी के प्रयोग के कारण हमने क्या किया, मशीनों का निर्माण किया। और मशीनों का जब निर्माण किया तो मशीनों के निर्माण के कारण समझो हमने औद्योगिकरण किया, औद्योगिकरण किया। औद्योगिकरण में याद रखिए हमारा ध्यान ध्यान केवल और केवल अत्यधिक उत्पादन पर है, हमारा ध्यान केवल और केवल अत्यधिक उत्पादन पर है। हम पर्यावरण के संरक्षण की तरफ कम ध्यान देते हैं। क्योंकि जनरली ऐसा माना जाता है कि जब भी किसी देश को चूज करना हो आर्थिक विकास और पर्यावरणीय विकास, तो देश हमेशा पर्यावरणीय विकास के ऊपर आर्थिक विकास का, आर्थिक विकास का, आर्थिक विकास को ज्यादा महत्व देता है। तो हमने औद्योगिकरण किया जिससे कई प्रकार के रसायनों का जन्म हुआ। समझिए, कई प्रकार के रसायनों का क्या हुआ, जन्म हुआ। कई प्रकार के रसायनों का जन्म हुआ तो आपका प्रदूषण की समस्या पैदा हुई। अब ये जो रसायन इन्होंने वायु प्रदूषण फैलाया, जल प्रदूषण फैलाया, मृदा प्रदूषण फैलाया आपका, ठीक है, कई प्रकार के प्रदूषण के कारण बने। ठीक है, इसके बाद देखिए आपका हमने तकनीकी का उपयोग किया और तकनीकी का उपयोग करके हम नाभिकीय ऊर्जा का उत्पादन कर, हम नाभिकीय ऊर्जा का उत्पादन कर, समझिए, तो नाभिकीय ऊर्जा का उत्पादन करना, ध्यान सुनना, नाभिकीय ऊर्जा का उत्पादन करना ये तो तकनीकी का उपयोग हो गया, तकनीकी का उपयोग हो गया। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, नाभिकीय ऊर्जा के कारण जो रेडियो सक्रिय पदार्थ मिल रहे हैं, ध्यान सुनना, जो रेडियो सक्रिय पदार्थ मिल रहे हैं उन रेडियो सक्रिय पदार्थों के निपटारे का प्रबंध हम नहीं करते, ये दुरुपयोग हो गया। निपटारे का प्रबंध हम नहीं करते, इसके कारण रेडियो सक्रिय प्रदूषण की समस्या पैदा हुई, रेडियो सक्रिय प्रदूषण की समस्या पैदा हुई। इसी तरह समझिए थर्मल, थर्मल पोल्यूशन, ताप प्रदूषण की समस्या पैदा हुई, थर्मल पोल्यूशन या ताप प्रदूषण की समस्या पैदा हुई। तकनीकी के दुरुपयोग के कारण, ध्यान सुनिएगा, तकनीकी के दुरुपयोग के कारण क्या हुआ, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में वृद्धि। तकनीकी के दुरुपयोग के कारण आपका उपयोग भी बोल सकते हैं, दुरुपयोग भी बोल सकते हैं। क्वेश्चन चूंकि दुरुपयोग पूछा हुआ है तो हम दुरुपयोग की बातें करेंगे। तकनीकी के दुरुपयोग के कारण क्या हुआ, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में वृद्धि हुई। ये ग्रीन हाउस गैसों का जो उत्सर्जन हुआ ये भी पर्यावरण प्रदूषण का कारण है। जहरीली गैसें निकल रही है तो ये भी क्या है आपका पर्यावरण प्रदूषण का कारण है। इसके अलावा तकनीकी का अत्यधिक उपयोग करने के कारण, देखिए इलेक्ट्रॉनिक के क्षेत्र में आपका हम तकनीकी का उपयोग ज्यादा करते हैं, तो इलेक्ट्रॉनिक के क्षेत्र में अगर हम तकनीकी का उपयोग ज्यादा करते हैं तो तकनीकी के अत्यधिक उपयोग के कारण आपका ई वेस्ट, इलेक्ट्रॉनिक कचरे का उत्पादन भी ज्यादा होगा। इलेक्ट्रॉनिक कचरे का उत्पादन अगर ज्यादा हो रहा है तो यह भी प्रदूषण का क्या बनेगा, ये भी प्रदूषण का क्या बनेगा, कारण बनेगा आपका। तो ये भी प्रदूषण का समझो कारण बनेगा। इस प्रकार हम देख रहे हैं कि तकनीकी के अधिक उपयोग के कारण, तकनीकी के दुरुपयोग के कारण केवल एक प्रकार के प्रदूषण की समस्या पैदा नहीं हुई है, पर्यावरण में बृहत स्तर पर नुकसान हुआ। याद रखिएगा, पर्यावरण में बृहत स्तर पर नुकसान हुआ है, बड़े स्तर पर पर्यावरण में नुकसान हुआ है, प्रदूषण की समस्या पैदा हुई है, निम्नीकरण की समस्या पैदा हुई है। इसके अलावा अन्य समस्याओं की अगर हम बातें करें तो जैव विविधता संकट की समस्या भी पैदा होगी आपका।
आ रही इतनी बात में, इतना याद रखिएगा। तो ये पहला क्वेश्चन का पहला पार्ट हो गया। अब क्वेश्चन का दूसरा पार्ट है आपका, देखिए प्राकृतिक संसाधनों का विदोहन, इसी में आप लिख सकते हो प्राकृतिक संसाधनों का विदोहन, वनों की कटाई, मृदा का क्षरण, जल प्रदूषण, ये सभी मैंने बताया आप लोगों को। इसके बाद क्वेश्चन का दूसरा पार्ट है तकनीकी एवं क्लाइमेट चेंज। मैंने डायग्राम चार्ट बनाया हुआ है, समझिए, मैंने यहां पर डायग्राम और चार्ट बनाया हुआ है, ध्यान समझना, मैंने यहां पे डायग्राम और चार्ट बनाया हुआ है, आपको इसको लिखना है, आपको डायग्राम और चार्ट नहीं बनाना, आपको प्रॉपर तरीके से लिखना है। तो तकनीकी के कारण जलवायु परिवर्तन कैसे हो रहा है, वही सेम बातें लिख देना है। तकनीकी के कारण आपका औद्योगिकरण ज्यादा हुआ है, जिसके कारण ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन ज्यादा होता है। ग्रीन हाउस गैस गैसें आपका ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है, Green house gases global warming के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं आपकी, ठीक है, ये आपका वैश्विक तापन के लिए जिम्मेदार है और ग्लोबल वार्मिंग भी एक प्रकार का जलवायु परिवर्तन है, ठीक है। इसके बाद आपका तकनीकी के विकास के कारण, ठीक है, जितना ज्यादा तकनीकी का विकास हुआ है उतना ही तेजी से नगरीकरण हो रहा है, उतना ही तेजी से क्या हो रहा है, नगरीकरण में वृद्धि हो रही है। तो नगरीकरण में वृद्धि अगर होगी तो डिफॉरेस्टेशन होगा, निर्वनीकरण होगा, निर्वनीकरण होगा, प्रदूषक पैदा होंगे, और निर्वनीकरण होना, डिफॉरेस्टेशन पैदा होना, आपका प्रदूषक पैदा होना, ये जलवायु परिवर्तन में वृद्धि करता है। ये जलवायु परिवर्तन में क्या करता है, वृद्धि करता है। उसी तरह तकनीकी के विकास के कारण औद्योगिकरण में वृद्धि हुई है, उद्योगों की स्थापना तेजी से हो रही है, ठीक है। तो औद्योगिकरण में जब वृद्धि होगी तो ये भी क्या करेगा, डिफॉरेस्टेशन का कारण बनेगा, निर्वनीकरण का कारण बनेगा, विभिन्न प्रदूषणकारी गैसें निकलेंगी जो कि जलवायु परिवर्तन के लिए जिम्मेदार होगा। तकनीकी के विकास के कारण खनन क्रियाओं में तेजी आए, तकनीकी के विकास के कारण खनन की क्रियाओं में तेजी आएगी। खनन की क्रियाओं में जब तेजी आएगी, चाहे वो सागर के क्षेत्र में खनन करना हो, चाहे कोयले का खनन करना हो, ठीक है, सागर में आपका गहराई में जाके खनन करना हो, चाहे कोयले का खनन करना हो, अत्यधिक गहराई में जाकर के हम माइनिंग कर सकते हैं, खनन कर सकते हैं। वहां पे क्या होगा, वहां से भी गैसें निकलेंगी, वो भी क्या करेंगी, आपका जलवायु परिवर्तन का कारण होंगी। उसके बाद ऊर्जा उत्पादन, ठीक है, तकनीकी की सहायता से, तकनीकी की सहायता से हम ऊर्जा का उत्पादन करते हैं और हम क्या करते हैं, थर्मल पावर प्लांट। याद रखिए हमने क्या किया, थर्मल पावर प्लांट, थर्मल पावर प्लांट की हमने स्थापना किया है। ये जो थर्मल पावर प्लांट है, इसमें होता क्या है, इसमें कोयले का दहन किया जाता है, इसमें कोयले को जलाया जाता है। अब कोयले को अगर दहन किया जाएगा, जलाया जाएगा, तो बड़ी सिंपल सी बात है आपका, उसके दहन के कारण आपका कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा, निकलती है, उसके कारण समझिए ग्रीन हाउस गैसें निकलती हैं, फ्लाई ऐश निकलती हैं, जो कि कहीं ना कहीं जलवायु परिवर्तन के लिए जिम्मेदार है, जो कि कहीं ना कहीं जलवायु परिवर्तन के लिए जिम्मेदार है। तकनीकी के विकास से अवसंरचनात्मक विकास तेजी से हो रहा है। रेल का विकास, रेल की पटरियों को बिछाना, रेलवे का विकास, रोड का विकास, जल परिवहन का विकास, वायु परिवहन का विकास, अवसंरचना में विकास तेजी से हो रहा है। अवसंरचना का विकास अगर हो रहा है तो सिंपल सी बात है, निर्वनीकरण भी होगा, खुदाई के कार्य किए जाएंगे, जिसके कारण वायुमंडल में एरोसॉल की मात्रा बढ़ेगी। याद रखिएगा, जिसके कारण वायुमंडल में एरोसॉल की मात्रा बढ़ेगी। तो वायुमंडल में अगर एरोसॉल की मात्रा बढ़ेगी तो बड़ी सिंपल सी बात है, ये भी कहीं ना कहीं जलवायु परिवर्तन के लिए जिम्मेदार होंगे। कहीं ना कहीं जलवायु परिवर्तन के लिए क्या होंगे आपके, जिम्मेदार होंगे। अगर हम डिफॉरेस्टेशन आपका किया, हमने पेड़ काट दिए, तो पेड़ों का कटना भी जलवायु परिवर्तन का सबसे बड़ा कारण है। इस प्रकार हम देख रहे हैं कि तकनीकी का अधिक से अधिक उपयोग जलवायु परिवर्तन का एक कारण बन रहा है। याद रखिएगा, जलवायु परिवर्तन के कारण तकनीकी से ही, तकनीकी से ही जलवायु परिवर्तन को नियंत्रित भी कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पे तकनीकी की डार्क साइड बता रहे हैं। हम यहाँ पे क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है तकनीकी का, टेक्नोलॉजी का डार्क साइड क्या है, तो हम तकनीकी के डार्क साइड की बातें कर रहे हैं। तकनीकी की सहायता से ही हम आपका जलवायु परिवर्तन को नियंत्रित कर सकते हैं। लेकिन क्वेश्चन हमसे क्या पूछा है कि तकनीकी का डार्क साइड बताइए। हम तकनीकी के डार्क साइड की बातें कर रहे हैं। याद रहेगा आप लोगों को। चलिए यहां से आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन के तीसरे पार्ट की बातें करते हैं। अब क्वेश्चन के तीसरे पार्ट की बातें करते हैं। कहते कि भारत के लिए, भारत के पर्यावरण के लिए आपका के लिए तकनीकी का दुरुपयोग, तकनीकी का दुरुपयोग, भारत के पर्यावरण के लिए तकनीकी का दुरुपयोग एक अभिशाप कैसे? हमसे ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि तो आपका अभिशाप कैसे है, कि ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, डिस्कस किया हुआ है। ठीक है, तो हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे कि वैश्विक स्तर पर, समझिए वैश्विक स्तर पर तकनीकी का व्यापक स्तर पर उपयोग हो रहा है, भारत भी इससे अछूता नहीं है। तो भारत में भी तकनीकी का आपका तकनीकी का कई क्षेत्रों में, तकनीकी का कई क्षेत्रों में में बृहद उपयोग हुआ है, कई क्षेत्रों में बृहद उपयोग हुआ है।
बृहत उपयोग हुआ है, जिसके कारण जिसके कारण पर्यावरणीय समस्याएं भी पैदा हुई, जिसके कारण पर्यावरणीय समस्याएं भी पैदा हुई। ये समस्याएं निम्नलिखित हैं, ये समस्याएं निम्नलिखित। अब हमें क्या करना है, इन समस्याओं का एग्जाम्पल के साथ लिखना। जैसे हमने लिखा पहला, प्रदूषण के स्तर में वृद्धि। हमें क्या लिखाना है, तकनीकी का, तकनीकी एवं प्रदूषण के स्तर में वृद्धि। पहला पैराग्राफ हमारा इस पे जाए कि तकनीकी के कारण प्रदूषण में कैसे वृद्धि हुई है। तो प्रदूषण के स्तर में वृद्धि करेंगे तो आप यहाँ पे दिखाइएगा जल प्रदूषण, जल प्रदूषण, जल प्रदूषण में आप दिखाइएगा नदी प्रदूषण, एग्जाम्पल के साथ नदी प्रदूषण दिखाइएगा। आप यहाँ पे दिखाइएगा भौम जल प्रदूषण, देश में भौम जल प्रदूषण की स्थिति भी दिखाएंगे आप लोग, भौम जल प्रदूषण, सागरीय प्रदूषण, सागरीय प्रदूषण। आप क्या करेंगे, इसकी डेटा भी देंगे, याद रखिएगा आप इसकी क्या करेंगे, डेटा देंगे, डाटा देंगे आपका। जैसे जब बोलेंगे नदी प्रदूषण, तुरंत वहां पे लिखेंगे उदाहरण के लिए भारत की अधिकांश, भारत की बड़ी बड़ी जो नदियां हैं, समझिए भारत की जो बड़ी बड़ी नदियां हैं वो धात्विक प्रदूषण की समस्या से ग्रस्त है। आपने बोला भौम जल प्रदूषण, तुरंत वहां पे डाटा दीजिए आपका कि भौम जल प्रदूषण की बातें करेंगे तो भारत के भौम जल में आर्सेनिक, लेड की मात्रा बहुत ज्यादा पाई जा रही। दिल्ली का एग्जाम्पल दे दो कि दिल्ली के भौम जल में आर्सेनिक की मात्रा बहुत ज्यादा है। तो एग्जाम्पल दे करके आपको लिखना, एग्जाम्पल दे करके आपको लिखना है कि क्वेश्चन ही पूछा हुआ है विथ एग्जाम्पल्स। उसके बाद प्राकृतिक संसाधनों का रिक्तीकरण, डिप्लेशन, इसमें दिखाइए भूमि, भूमि का क्षरण या मृदा का क्षरण। आप दिखाइए कि अत्यधिक उपयोग के कारण भारत में कितना हेक्टेयर जो मिट्टी है वह आपका मृदा क्षरण का शिकार है, कितनी हेक्टेयर मिट्टी मृदा क्षरण का शिकार है ये आप दिखाइए। ठीक है, इसके बाद दिखाइए वन संसाधन का क्षरण, वन संसाधन का क्षरण, इसमें भी एग्जाम्पल आपका डेटा दीजिए कि भारत में वन संसाधन का क्षरण कितना हुआ है। कोई एग्जाम, कोई प्रोजेक्ट बताइए आपका, कोई प्रोजेक्ट दे दीजिए आपका। जैसे मान लीजिए बिहार की बातें करें तो बिहार में मेट्रो परियोजना है, मेट्रो परियोजना के कारण देखो तकनीकी अगर नहीं होता, याद रखिएगा तकनीकी अगर नहीं होता तो बिना तकनीकी के अंडरग्राउंड ड्रिल करके मेट्रो तो नहीं बना पाते। ठीक है, तो हमने ड्रिल किया तो आप बताइएगा कि उसके कारण कितना ज्यादा पर्यावरण का नुकसान हुआ है, कितने ज्यादा पेड़ काटे गए हैं, इसको आप क्या कीजिएगा, लिखिएगा। उसके बाद दिखाइएगा सागरीय संसाधन का क्षरण, सागरीय सागरी संसाधन का क्षरण, सागरी संसाधन का क्षरण ये दिखा दीजिएगा कि आपका तकनीकी के कारण सागरी संसाधनों का कितना नुकसान हुआ है, इसको आप दिखा देंगे। हर चीज में एग्जाम्पल्स दिखाएं, याद रखिएगा, हर चीज में क्या करेंगे आपका एग्जाम्पल्स दिखाते हुए चलेंगे, बिना एग्जाम्पल्स के आप नहीं लिखेंगे, क्योंकि क्वेश्चन ही पूछा हुआ है विथ एग्जाम्पल्स, क्वेश्चन पूछा हुआ है आपसे विथ एग्जाम्पल्स। इसके बाद समझिए, इसके बाद आपका ये दिखाएंगे कि वायु प्रदूषण, वायु प्रदूषण की स्थिति क्या है आपका। वायु प्रदूषण में एग्जाम्पल दे दीजिएगा, अभी पटना, पटना के एग्जाम्पल दे दीजिएगा, दिल्ली के एग्जाम्पल दे दीजिएगा, हरियाणा का एग्जाम्पल, आपका गुड़गांव का एग्जाम्पल दे दीजिए, ठीक है। और दिखाइएगा कि इन राज्यों में, इन क्षेत्रों में, इन शहरों में कितना ज्यादा समस्या है, इन शहरों में कितना ज्यादा समस्या है आपका, ठीक है। जल प्रदूषण मैंने बता दिया, मृदा प्रदूषण भी मैंने बता दिया। अब दिखा दीजिएगा रेडियो सक्रिय प्रदूषण, ठीक है, रेडियो सक्रिय प्रदूषण के बारे में दिखा दीजिएगा आप, तो रेडियो सक्रिय प्रदूषण इसके बारे में विथ एग्जाम्पल, यहां भी आप डेटा दे दीजिएगा कि भारत में रेडियो सक्रिय प्रदूषण की क्या स्थिति है, ठीक है। हर टॉपिक में आपको एग्जाम्पल्स देने, याद रखिएगा, हर टॉपिक में आपको क्या करने, एग्जाम्पल्स देने हैं, ठीक है। अब देखिए उसी तरह दिखा दीजिए कोयला, कोयला संसाधन में आपका कैसा डिप्लेशन हुआ है। तकनीकी के अत्यधिक उपयोग के कारण हम कोयला संसाधन का उपयोग कर रहे हैं। बताओ कोयला संसाधन, भारत के कई क्षेत्रों में कोयला समाप्त हो गया, समझो भारत के कई क्षेत्रों में कोयला समाप्त हो गया, झरिया जैसे कोयले खदानों में आग लगी हुई है, आग लगी हुई है आपका, उसको बातें करते हैं। तो ये चीजें आपको क्या करना है, मृदा संसाधन हर जगह एग्जाम्पल दे, याद रखना हर जगह एग्जाम्पल देख के लिखना, क्योंकि एग्जाम्पल्स पूछे गए और भी मैंने आपको एग्जाम्पल्स बताए, एग्जाम्पल्स पूछे गए हैं तो हर जगह एग्जाम्पल दीजिए, ठीक है। उसके बाद देखो जल प्रदूषण में आपका दिखा देना प्लास्टिक प्रदूषण की समस्या, बताना क्या कहते हैं, भारत में प्लास्टिक प्रदूषण की स्थिति, भारत में प्लास्टिक पॉल्यूशन की स्थिति क्या है ये दिखा दीजिएगा, इसका डेटा दे दीजिएगा, ठीक है। तटीय क्षेत्रों में नकारात्मक प्रभाव, तकनीकी की सहायता से हम नए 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 बंदरगाहों की स्थापना कर रहे हैं, नए नए जलमार्गों की स्थापना कर रहे हैं, इसके कारण तटीय पारि-, तटीय पारिस्थितिकी पर निगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है। आप दिखा दीजिएगा कि जलीय क्षेत्रों में, आप दिखा देंगे कि जलीय क्षेत्रों में क्षेत्रों में डेड जोन का निर्माण हो रहा है, जलीय क्षेत्रों में डेड जोन का निर्माण हो रहा है। बंगाल की खाड़ी का एग्जाम्पल दे दीजिएगा, ठीक है, बंगाल की खाड़ी का एग्जाम्पल दे दीजिएगा। तो बे ऑफ बंगाल का आपका एग्जाम्पल हो जाएगा कि बंगाल की खाड़ी में क्या हो रहा है आपका, लगातार बंगाल की खाड़ी में डेड जोन का लगातार विस्तार हो रहा है। यहां पे आपका लिख देंगे इंडस्ट्रियल वेस्ट, इंडस्ट्रियल वेस्ट लिख देंगे इसके बारे में, और इंडस्ट्रियल वेस्ट की स्थिति बता देंगे भारत में कि क्या स्थिति है, इंडस्ट्रियल वेस्ट की स्थिति बता देंगे कि भारत में क्या स्थिति है। क्लियर है। इसके अलावा आगे अगर हम बढ़े, इसके अलावा अगर हम आगे बढ़े तो बताओ एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चर में भी टेक्नोलॉजी का यूज हो रहा है, समझिए एग्रीकल्चर में भी टेक्नोलॉजी का यूज हो रहा है, तकनीकी का उपयोग किया जा रहा है, और इस तकनीकी का उपयोग करके आपका समझो जीएम फसलें बनाई जा रही हैं, जीएम फसलें बनाई जा रही हैं, तकनीकी का उपयोग करके कीटनाशक बनाए जा रहे हैं, कीटनाशक बनाए जा रहे हैं, तकनीकी का उपयोग करके रसायन बनाए जा रहे हैं, केमिकल्स बनाए जा रहे हैं। अब बताओ कीटनाशक हुए, रसायन हुए आपका, इनका बताओ पर्यावरण पर नकारात्मक प्रभाव है कि नहीं? मैं आपसे जानना चाहता हूं, इनका बताओ पर्यावरण पर नकारात्मक प्रभाव है कि नहीं? इनका भी पर्यावरण पर क्या है, नकारात्मक प्रभाव, इनका भी पर्यावरण पर नकारात्मक प्रभाव, समझना, पर्यावरण पर नकारात्मक प्रभाव, ध्यान से समझिए, नकारात्मक प्रभाव, बात सिंपल सी है आपका। और इस प्रकार लिख करके आप दिखा देंगे, क्वेश्चन का दूसरा पार्ट कंप्लीट हो जाएगा, क्वेश्चन का दूसरा पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर है यहाँ पे? तो ये क्वेश्चन का डिस्कशन था। लास्ट में आप क्या करेंगे, लास्ट में आप लोग निष्कर्ष लिख देंगे, निष्कर्ष में लिख देंगे इस प्रकार यह स्पष्ट है कि तकनीकी के उपयोग के कारण कई प्रकार की समस्याएं पैदा हुई हैं, ये समस्याएं आपका कई क्षेत्रों में देखी जाती हैं। हाँ, इतना अवश्य है कि तकनीकी अगर समस्या है तो समाधान भी तकनीकी ही है। अतः आवश्यकता इस बात की है कि तकनीकी का उपयोग पर्यावरण संरक्षण को ध्यान में रखते हुए किया जाए और संपोषणी विकास की संकल्पना को लागू किया जाए। संपोषणी विकास की संकल्पना को क्या किया जाए, लागू किया जाए। इतना लिख करके आप अपना आंसर कंप्लीट कर सकते हैं। आई बात में इतना लिख करके आप अपना आंसर क्या कर सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं। क्लियर है? तो यही क्वेश्चन पूछे गए थे बीपीएससी में, यही क्वेश्चन पूछे गए थे 69th BPSC में। तो याद रखिए 69 बीपीएससी में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं Geography और एनवायरमेंट से।
geography से पूछे गए हैं 114 नंबर का क्वेश्चन, प्लस एनवायरनमेंट से पूछा गया है 36 नंबर का क्वेश्चन। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि Geography का इंपॉर्टेंस कितना ज्यादा बढ़ रहा है। उम्मीद है कि आपको ये सेशन समझ में आया होगा। ठीक है, आपको ये क्लियर हुआ होगा, ये समझ में आया होगा कि कैसे आपका क्वेश्चन को टैकल किया जाता है, कैसे क्वेश्चन को टैकल किया जाता है, कैसे क्वेश्चन को डील किया जाता है। मुझे अभी उम्मीद है कि आप सभी भविष्य के अधिकारियों के लिए सेशन फ्रूटफुल रहा होगा और आपको समझ में आया होगा कि कैसे क्वेश्चन को लिखा जाता है। क्लियर है? ठीक है, आप देख रहे हैं आपका kgs Khan Global Studies, जो कि मोस्ट आपका दुनिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है, मोस्ट ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है। ठीक है, इसी तरह के सेशन हम लाते रहेंगे और आपको क्या कहते हैं, आपकी सेवा करते रहेंगे ताकि आप भविष्य के अधिकारी समझो, आप भविष्य के अधिकारी जो हैं वह जल्द से जल्द अपनी सफलता को सुनिश्चित कर सकें और आप अधिकारी बन सके और अधिकारी बनने के बाद आप देश, राज्य और समाज की सेवा कर सके और सुधार कर सके। तो आज की सेशन यहीं पे हम समाप्त करते हैं। Thank you very much, have a nice day.